देखो Model Paper सॉल्व करना है, सारे Important Questions है हमारे पास, ठीक है। फटाफट आंसर बताना जैसे जैसे आते हैं। पहले आपके पास मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चन है, है ना। फर्स्ट क्वेश्चन आपके पास है स्पेसिफिक कंडक्टेंस, विशिष्ट चालकत्व बोलते हैं हिंदी में, यानी कि कापा, ठीक है। तो आप मुझे कापा की यूनिट बता दो, ठीक है। स्पेसिफिक कंडक्टेंस यानी कापा, कापा का फॉर्मूला बोलो, kappa equals to one upon R into L upon A.
One upon R L upon
अच्छा, एल अपॉन ए को क्या बोलते हैं हम लोग? सेल कांस्टेंट, है ना। तो हम कहेंगे एल अपॉन ए है सेल कांस्टेंट, सेल स्थिरांक। आर क्या है? रेजिस्टेंस, प्रतिरोध, ठीक है। तो वन अपॉन are तो ओम इनवर्स, है ना। और ओम इनवर्स को क्या पढ़ते हैं? साइमन। एल को अगर सेंटीमीटर बोलूं और ए को सेंटीमीटर स्क्वायर, तो यूनिट क्या बनेगी?
Simon
Simon centimetre inverse. तो फर्स्ट का आंसर हो गया आपका साइमन सेंटीमीटर इनवर्स, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्लियर है, आगे बढ़े। नेक्स्ट देखो, जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए रेट कांस्टेंट के, के का फॉर्मूला याद है? बोलो, मोल की पावर क्या था?
one minus
वन माइनस एन, याद रखोगे। लीटर की पावर और फिर टाइम इनवर्स।
N minus second inverse
अब टाइम जो भी दिया हुआ उसके हिसाब से मैनेज कर लो। अब अगर आपसे कहा गया शून्य कोटि, जीरो ऑर्डर, मतलब एन का फॉर्मूला क्या रखना है, एन की वैल्यू क्या रखनी है? जीरो। तो अब आपके पास क्या आंसर बनेगा देखो, मोल, मोल लीटर इनवर्स और सेकेंड इनवर्स, ठीक है। अब जैसे आता था वो ठीक है, और जैसे लगा कि नहीं मिसिंग है, भूल गया, वही फॉर्मूला नोट कर लो, है ना। शॉर्ट नोट्स बनाओ एग्जाम से पहले, मुझे ये चीजें मैं बार बार भूल रहा हूँ, इसको मुझे याद रखना है, ठीक है। तो मेरा answer mole litre inverse second inverse यानी पहला हो गया, है ना। तो आंसर वन इज करेक्ट, ठीक है, कोई डाउट नहीं, याद है फॉर्मूला सबको, है ना, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखो, फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज में किसका एसआरपी पॉजिटिव? ई नॉट मतलब एसआरपी, मानक अपचयन विभव। तो बोलो तुमने पॉजिटिव पढ़ा है क्या किसी का? कॉपर का, याद करो, E naught copper plus two copper कितना होता है? हाँ very good, E naught copper plus two copper कितना होता है? पॉइंट थ्री फोर वोल्ट। तो हम कहेंगे हाँ भाई फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज में कॉपर का एसआरपी पॉजिटिव। और हमने पढ़ा था ना हाइड्रोजन के नीचे आता है छापा, तो छापा का फुल फॉर्म क्या था? C for copper, H for mercury, A for Ag, P for platinum और फिर ए ए you gold, ठीक है ना।
copper mercury gold
तो हाइड्रोजन के नीचे छापा है वो सब पॉजिटिव है, हाइड्रोजन का एसआरपी जीरो है, उसके ऊपर सारे क्या है? नेगेटिव, ठीक है। अब अगर तुम भूल गए हो तो ये डेटा आप देखो, ये याद होना जरूरी था, तो आप ये चीज याद पकड़ लो कि हाँ मुझे ये चीज पता होनी चाहिए, क्वेश्चन अपने आप बनते रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट देखो, कौन सा ऐसा कंपाउंड ले लो इन चारों में से जो फ्लोरोसेंट, फ्लोरोसेंट मतलब समझे अंधेरे में चमकने वाला, जैसे चमकता तो फास्फोरस भी अंधेरे में चमकता है, व्हाइट फास्फोरस, है ना, और मरकरी वेपर भी, अ, चमक जाएगी, लेकिन इनमें से कौन है जो फ्लोरोसेंट के रूप में काम आ सकता है?
लैंथेनॉइड, है ना, लैंथेनॉइड का ऑक्साइड। देखो यहाँ सब में मुझे एक ही आंसर चूज करना है, दैट्स वाई मैंने लिखा है लैंथेनॉइड के ऑक्साइड। एक्टिनॉइड ऑक्साइड, यूरेनियम का ऑक्साइड भी फ्लोरोसेंट होता है, अगर ये देता दोनों तो मेरा आंसर दोनों होता, लेकिन इसे यहाँ लिखा नहीं क्योंकि हो सकता है भाई एक्टिनॉइड आपके रेडियो एक्टिव होते हैं, फिर रेडियो एक्टिव एलिमेंट को आप कितना भी यूज करो होता तो वरना हार्मफुल है ना, खतरा है, तो इसलिए उसने यूज ही नहीं करा कि छोड़ो फिर, तो इसलिए मैंने ये लिखा है। अगर बोथ होता तो तुम बोथ को टिक करना, कैरेक्टर तो है ना फ्लोरोसेंट, यूज नहीं कर रहे हो एक अलग चीज है, और यूज क्यों नहीं कर रहे हो, खतरनाक है, इसलिए, ठीक है। नेक्स्ट मिरबेन, ऑयल ऑफ मिरबेन, अब ये आपके एनसीईआरटी में है नहीं, है ना, मिरबेन का तेल हम बोलते हैं नाइट्रोबेंजीन को, ठीक है, ऑयल ऑफ मिरबेन नाइट्रोबेंजीन, याद रखना है आपको ये। फिर ये हॉफमैन है, हॉफमैन मस्टर्ड ऑयल, अब देखो ये भी एनसीईआरटी में नहीं है बट कुछ बोर्ड्स में ये है, ठीक है। हॉफमैन मस्टर्ड ऑयल रिएक्शन, इसमें आपको करना क्या होता है, ये अमाइन की रिएक्शन है, आपके पास अमाइन है, मान लो वन डिग्री अमाइन, वन डिग्री अमाइन की रिएक्शन हमें करानी थी कार्बन डाइसल्फाइड से, ठीक है। अब आपको पता है अमाइन में एक्टिव हाइड्रोजन तो है ही, तो ये एच इधर शिफ्ट कर दो, तो आपके पास जो आंसर है that is R N H C S H double bond S, ठीक है, है ना। अभी ओवरऑल ऑल इंडिया लेवल पे मॉडल पेपर है Chemistry का, तो एनसीईआरटी जो फॉलो कर रहे हैं ना उनके हॉफमैन मस्टर्ड ऑयल नहीं है, लेकिन स्पेसिफिक जिनका syllabus है ना उनके मस्टर्ड ऑयल रिएक्शन कोर्स में, तो आपको थोड़ा आइडिया रखना है कि अच्छा ठीक है आई गई तो क्या है, ऐसा ही कुछ है ना। अब आप इसको गर्म कर दो मरकरी क्लोराइड की प्रेजेंस में, ठीक है, तो इसको आप जैसे ही मरकरी क्लोराइड की प्रेजेंस में गर्म करोगे तो ये एच टू एस बाहर निकाल देगा, ठीक है। तो आपका आंसर क्या है, R N double bond C double bond S, और ये एच टू एस इसके साथ मिक्स हो जाएगा तो साथ में एच जी एस, है ना, एच टू एस और H G C L two mix करोगे तो एच जी एस और ट्वाइस एच सी एल, ठीक है। अब मुझे तो ये आंसर देना है इसका, क्या है ये चार ऑप्शन में से तुम्हें क्या लग रहा है क्या होना चाहिए? एल्काइल है, बिल्कुल है, थायो, क्या आइसोथायो, सी एन होता तो थायो बोलती ना, एन सी है तो आइसोथायो, आइसोथायोसाइनेट, तो कौन सा ऑप्शन सेट हुआ, फर्स्ट की फोर्थ? एल्काइल आइसोथायोसाइनेट, साइनाइड नहीं ना, थायोसाइनेट, एन सी एस, ठीक है, इतनी बात क्लियर है ये। अच्छा, इसकी स्मेल मस्टर्ड ऑयल ना, सरसों के तेल जैसी स्मेल आती है, इसलिए उस रिएक्शन को हॉफमैन मस्टर्ड ऑयल बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अब आपको करना है फिल इन द ब्लैंक्स, देखो 0.9% NaCl solution और ह्यूमन ब्लड है ना, दोनों की कंसंट्रेशन क्या होती है? सेम। 0.9% NaCl solution और ह्यूमन ब्लड दोनों की कंसंट्रेशन क्या है? सेम। तो ऐसे विलयन जिनकी सांद्रता समान है, आइसोटोनिक, भाई C1 बराबर C2, तो पाई वन बराबर पाई टू हुआ ना, टेम्परेचर तो सेम बात करेंगे, है ना। तो तुम्हारे को ऑस्मोटिक प्रेशर का फॉर्मूला याद है क्या? Pi equals to C R T, ठीक है। अगर मैं कहूँ कि नहीं टेम्परेचर कांस्टेंट है, ठीक, तो अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो पाई डायरेक्टली किस पे डिपेंड करने वाला है? कंसंट्रेशन। तो अगर आपसे कहा जाए कि अगर दो सॉल्यूशन सेम टेम्परेचर पे रखें, कंसंट्रेशन सेम है, तो तुम कहोगे फिर तो ऑस्मोटिक प्रेशर भी क्या है? सेम। तो ऐसे सॉल्यूशन जिनका ऑस्मोटिक प्रेशर सेम हो उनको क्या बोलते हैं? आइसोटोनिक सॉल्यूशन। तो यहाँ जो फिल इन the blank आएगा वो आएगा आइसोटोनिक सॉल्यूशन, और हिंदी में लिखेंगे तो समपरासरी, परासरण दाब, ऑस्मोटिक प्रेशर क्या है? सेम है। क्लियर है? आइसोटोनिक सॉल्यूशन। क्लियर? आगे बढ़े, नेक्स्ट देखो सिस प्लैटिन, फॉर्मूला बोलो, बोलो सिस प्लैटिन एग्जाम है थोड़े दिन में। पीटी NH3 कितने? 2 और Cl2 है ना, M A two B two है, ए टू दो लिगेंड, बी टू दो लिगेंड, सिस और ट्रांस। तो तुम कहोगे भाई चार लिगेंड में तो ऐसी ज्योमेट्री होती है ना, सारे 90 डिग्री, ठीक है। तो अब मुझे खाली सिस और ट्रांस ही तो पकड़ना है इसका। तो अगर दोनों अमोनिया सेम डायरेक्शन में है, इधर भी एन एच थ्री, इधर भी एन एच थ्री, इधर भी सी एल, इधर भी सी एल, तो ये सिस फॉर्म है। और अमोनिया के सामने अमोनिया रखा 180 हो गया, और सी एल के सामने सी एल, तो ये क्या है? ट्रांस। तो हम तो कह रहे हैं कि भाई इस कॉम्प्लेक्स के सिस फॉर्म को हम नाम दे रहे हैं सिस प्लैटिन। पूरा पढ़ लो भाई, काम आ जाए कुछ भी, है ना। और सिस प्लैटिन का उपयोग क्या है? एंटी कैंसर एजेंट, ठीक है। तो कैंसर रोधी के रूप में प्रयुक्त करते हैं, है ना। तो cisplatin is used as anti cancer agent, बस इतना सा ध्यान रखना है। इन द ट्रीटमेंट ऑफ, तो ट्रीटमेंट ऑफ क्या लिख दो? कैंसर, है ना। किसके ट्रीटमेंट में करते हैं? कैंसर के ट्रीटमेंट में। क्लियर है, कोई डाउट नहीं है, सवाल अच्छे से पढ़ लेना। जो तुम्हें लग रहा है कि मुझे नहीं याद है उसको शॉर्ट नोट बना के लिखते जाओ, उसी को पढ़ना एग्जाम में। अब बोलो एल्डिहाइड की क्रिया 1 डिग्री अमाइन से करा दूं, हाँ गुड, अभी तो पढ़ा था कल परसों तो एल्डिहाइड खत्म किया, ये एल्डिहाइड ले लिया, अमाइन आर एन एच टू, ठीक है। रिएक्शन में मैंने बताया था पीएच तीन से पाँच रखते अमोनिया डेरिवेटिव वाली में, है ना। तो बस अब आप देखो क्या बाहर गया तो हम कहेंगे ये वाटर चला गया, है ना। तो एल्डिहाइड की रिएक्शन अमाइन से करेंगे तो हमारा आंसर है R C H double bond N R, ठीक है। वैसे तो ये एन एल्काइल एल्डीमीन है और है ना, इसका फेमस नाम जो चल रहा है वो चल रहा है शिफ बेस। तो आपको बताना है जब अमाइन की रिएक्शन एल्डिहाइड से करते हैं तो जो कंपाउंड बनता है उसको हम शिफ बेस बोलेंगे। क्लियर है, कोई डाउट नहीं। शिफ रिएजेंट और शिफ बेस सेम है क्या? नहीं। शिफ रिएजेंट क्या काम आता है?
एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज
एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज करने में, है ना। तो कोई टेस्ट है एल्डिहाइड कीटोन का Schiff reagent? Aldehyde Schiff reagent के साथ डैश कलर देते हैं, पिंक कलर देते हैं, है ना। लेकिन कीटोन शिफ रिएजेंट के साथ कोई टेस्ट नहीं, बस सिंपल है, ठीक है। चलो आगे बढ़े। नेक्स्ट देखो, बालों में कौन सा प्रोटीन होता है? ये कैरेटिन नहीं लिखा, एग्जाम में केराटिन लिखना है, ठीक है। बालों में कौन सा प्रोटीन होता है? केराटिन, ठीक, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। चलो नेक्स्ट, ऐसी रिएक्शन जो एक स्टेप में कंप्लीट हो जाए। नो नो नो, ये उसके हिसाब से थोड़ा कह रहा है, ये केमिकल काइनेटिक्स में से पूछ रहा है। एस एस एन वन दो पदों में पूर्ण होती है, टू स्टेप्स में। एस एन टू एक स्टेप में, इसका मतलब थोड़ा दुनिया में जितनी भी रिएक्शंस है वो दो स्टेप में होंगी, सारी एस एन वन होंगी, और जो एक स्टेप में होगी वो एस एन टू होगी, ऐसा थोड़ा होता है। फिर तो ई वन ई टू भी तो होता है, यूनिमॉलिक्यूलर एलिमिनेशन और बाई मॉलिक्यूलर। काइनेटिक्स के हिसाब से हाँ एलिमेंट्री सरल अभिक्रियाएं जो एक ही पद में होती है, और कॉम्प्लेक्स रिएक्शन जो एक से ज्यादा स्टेप में, तो ज्यादा स्टेप हो गए तो तुम मैकेनिज्म ढूंढोगे, मैकेनिज्म में क्या कौन सा स्टेप ढूंढोगे?
एलिमेंट
धीमी गति का, slow motion step is rate determining, आपने पढ़ा है ना आरडीएस। तो आपको आरडीएस की जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि आपकी रिएक्शन चार स्टेप में हो रही है, अब मैं कहां से ढूंढूं भाई किस पे स्पीड डिपेंड कर रही है। लेकिन जो एक ही स्टेप में हो रही है उसमें तो माथा बची नहीं है ना। जो सिंगल स्टेप वाली रिएक्शन है वो एकाणुक यूनिमॉलिक्यूलर होती है, यानी फर्स्ट ऑर्डर, और बाई मॉलिक्यूलर होगी तो सेकेंड ऑर्डर, और ट्राई मॉलिक्यूलर होगी तो थर्ड ऑर्डर, तो उसमें कोई टेंशन ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ आपका आंसर आएगा एलिमेंट्री रिएक्शंस। और अगर एक से ज्यादा होता तो तुम क्या लिखते? कॉम्प्लेक्स, है ना। कॉम्प्लीमेंट्री क्या हुआ? कॉम्प्लीमेंट्री तो ड्रिंक होता है, हैं? कुछ भी चीज होती है कॉम्प्लीमेंट्री तो, तो एलिमेंट्री प्राथमिक अभिक्रियाएं, सरल अभिक्रियाएं, ठीक है। चलो नेक्स्ट, के एम एन ओ फोर का हाइब्रिडाइजेशन, बोलो।
KMnO4 oxidation state सात आएगी क्या?
Yes ma'am.
तो Mn double bond O double bond O double bond O और O minus और K Plus, ठीक है।
Double Double plus.
तो ये सिग्मा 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 सिग्मा, तो फिलहाल बॉन्ड पेयर चार है, है ना, लेकिन ये सवाल इसको पूछना नहीं चाहिए। अब आपके नॉलेज के हिसाब से यहाँ हाइब्रिडाइजेशन क्या है? Sp3, बाकी ऐसा है नहीं। अगर आप इसको कंपटीशन में सॉल्व करोगे ना तो इसका आंसर D3s होता है। जो टारगेट वाले बच्चे हैं उनके अगर sp3 ना हो तो उनको याद रखना है। बोर्ड एग्जाम में तो आपका चल जाएगा, एनसीईआरटी के हिसाब से आप ऐसे ही चलते हो, बॉन्ड पेयर कितने हैं, है ना, सिग्मा बॉन्ड कितने हैं, हाइब्रिडाइजेशन sp3। लेकिन अगर आप और अच्छे से स्टडी करोगे तो इसका आंसर D3s है, ठीक है। टोटल चार ऑर्बिटल चाहिए ना, इसलिए क्लियर है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जोड़ी बनाओ, मैच द पेयर। ये हाइड्रोजन ऑक्सीजन मतलब अलग है ना, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन है, पेयर मैच करो।
Fuel cell
Fuel cell.
Hydrogen oxygen को फ्यूल सेल कहाँ है? डी, ठीक है, तो फर्स्ट के साथ मैं डी मैच कर लेते हूँ, सही है।
B.
हाइड्रोजन ऑक्सीजन फ्यूल सेल में मैच हुआ। और बोलो
फॉस्जीन तो तो एफ हो जाएगा, थर्ड वाला एफ से।
Phosgene का F carbonyl
फॉस्जीन, फॉस्जीन किसके साथ?
carbonyl
Carbonyl chloride.
ठीक है, थर्ड को एफ के साथ, ठीक है, थर्ड एफ हो गया। और बोलो
A
Fourth A.
Sucrose, Sucrose mono थोड़ा होता है, सुक्रोज डाइसेकेराइड होता है।
Monosaccharide.
Sucrose is the combination of glucose and fructose, तो मोनो तो नहीं है।
हाँ D plus dextrose
बोलो और बोलो। हाँ, डेक्स्ट्रो रोटेट, सुक्रोज पढ़ा था ना हमने, 66.5 डिग्री उसका एंगल होता है स्पेसिफिक रोटेशन, तो सुक्रोज डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है। तो फोर का बी, चलो ये भी ठीक है। और बोलो
फिफ्थ का ई Benzene sulfonyl chloride.
Fifth का ई।
Hinsberg reagent, benzene sulfonyl chloride, क्या काम आता है?
डिस्टिंग्विश करना अमाइंस के बीच में।
हाँ good, primary secondary tertiary amine को डिस्टिंग्विश करने के, तो फाइव का ई, चलो ये भी ठीक है। और बोलो सेकंड का जी, फर्स्ट ऑर्डर अभी तो पढ़ी थी तुमने, मोल की power one minus N, litre की पावर N minus one और सेकंड लिख दूं, है ना।
सेकंड का जी। जी। N
तो फर्स्ट ऑर्डर मतलब एन की वैल्यू वन, तो फिर मोल की पावर जीरो, लीटर की पावर जीरो, तो आंसर सेकंड इनवर्स है ना। तो फर्स्ट ऑर्डर के लिए के की यूनिट क्या होती है? सेकंड इनवर्स। दो बार आ गया सेम क्वेश्चन, तो सेकंड का आंसर जी।
सही है, सेकंड का आंसर जी। बोलो, सारे मैच है, समझ में आ गया? ठीक है, जो चीज नहीं पता थी वो लिख देना। अब वन वर्ड में आंसर देना है आपको, ठीक है, सिर्फ एक शब्द लिखना है। ऐसा सॉल्यूशन जो कांस्टेंट टेम्परेचर पे बॉईल होता है और कंपोजिशन, संगठन नहीं बदलता है। बोलो बोलो, कौन से चैप्टर में से पूछा है?
सॉल्यूशन।
सॉल्यूशन। तो सॉल्यूशन में एक ही तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो सब भूल जाते हो। आइडियल हो गया, नॉन आइडियल हो गया, उसके बाद में क्या पढ़ते हो?
एजियोट्रोप।
एजियोट्रोप, है ना, स्थिर क्वाथी मिश्रण, एजियोट्रोप। मैंने आपको कहा था कि आप 95.5% अल्कोहल ले लो और 4.5% पानी मिला लो और दोनों को बॉईल करो, तो दोनों एक साथ एक ही टेम्परेचर पे क्या होंगे? बॉईल होंगे। तो तुमने 95 और 5 लिया है ना, तो जब वेपर में भी आएगा तब भी रेशियो क्या होगा? 95 और 5, परसेंटेज वही रहेगा। तो विदाउट चेंज इन कंपोजिशन जो आप ले रहे हो पानी में वही क्या रहेगा? हवा में। नहीं तो अपन क्या कहते हैं, जो इसका बॉइलिंग पॉइंट कम है वो पहले उबल जाएगा और जिसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है वो बाद में उबलेगा, लेकिन वो नहीं, ऐसा कंपोजिशन को हम बोलते हैं एजियोट्रोप। ठीक है, और अगर आप भूल जाओ ये शब्द तो फिर आप याद रखना कांस्टेंट बॉइलिंग पॉइंट मिक्सचर, लेकिन हो सकता है वो उसमें नंबर ना दे क्योंकि वो एजियोट्रोप सुनना चाह रहा था। ठीक है, और हिंदी वाले भी आप यूँ कहीं लिख सकते हो एजियोट्रोप। ठीक है, और हिंदी में लिखना है तो स्थिर क्वाथी मिश्रण, तो हिंदी वालों का तो चल जाएगा, इंग्लिश वालों का नहीं चलेगा कांस्टेंट बॉइलिंग पॉइंट मिक्सचर, वो एजियोट्रोप ही सुनना चाहेगा। ठीक है, चलो ये याद रखना, भूल जाते हो उसको भी। अरेनियस इक्वेशन बोलो,
ई
ई की पावर
अरेनियस ने किसमें रिलेशन दिया था?
एक्टिवेशन
रेट कांस्टेंट और टेम्परेचर।
कांस्टेंट
याद करो हर 10 डिग्री पे रेट डबल हो गई है ना, कोफिशिएंट पढ़ते थे ना, तो अरेनियस इक्वेशन थी के इक्वल्स टू ए, हाँ, ई की power minus E A by R T.
ए ई की पावर
ये अरेनियस की इक्वेशन है। और अब इसमें एक का मतलब बताओ, के तो आपका रेट कांस्टेंट है, ए क्या है?
Arrhenius
Arrhenius constant, pre exponential factor बोल दो, अरेनियस कांस्टेंट बोल दो, चलो ठीक है, अरेनियस स्थिरांक। ई ए क्या है?
activation energy
activation energy. Are क्या है?
rate constant
Rate constant, gas constant, rate constant नहीं, गैस कांस्टेंट। और टी क्या है?
temperature
temperature. अब जिसे ये इक्वेशन याद नहीं थी वो इक्वेशन लिखेगा, ये याद होनी जरूरी। फिर इसका लॉग लिया था, फिर दूसरी इक्वेशन बनाई थी। ठीक है, K equals to A E की power minus E A by R T. ये लास्ट टाइम पे आपको याद होनी चाहिए भाई, यूं नहीं एक शब्द भी भूल गए तो नंबर पूरे गए। Next, K two H G I four, बोलो, ये तो आपने प्रैक्टिकल में भी किया था अमोनिया का टेस्ट करने के लिए, है ना।
हाँ बोलो, K two H G I four क्या था? नेजलर रिएजेंट। भूल जाते हो, कितनी बार तो पढ़ा आपने। K two H G I four को हम बोलते हैं नेजलर रिएजेंट, ठीक है। क्या काम आता है? एन एच फोर प्लस का टेस्ट करने में, अमोनियम आयन का परीक्षण, टेस्ट फॉर अमोनियम आयन, याद रखना है भाई। K two H G I four. Phosphodiester bond क्या होता है?
Bond formed between two amino acid by elimination of water.
वो तो पेप्टाइड बॉन्ड होता है। दो अमीनो एसिड को बांधने वाला बॉन्ड कौन सा होता है? पेप्टाइड। फॉस्फोडाइएस्टर, बीच में फॉस्फेट लगना चाहिए। तीन तरह के तो बॉन्ड है कोर्स में, एक तो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड है, दो मोनोसेकेराइड को बांधेगा वो ग्लाइकोसिडिक हो गया कार्बोहाइड्रेट में, फिर दो अमीनो एसिड को बांधेगा वो पेप्टाइड बॉन्ड हो गया, और उसके बाद दो न्यूक्लियोटाइड को बांधेगा, है ना, डाई न्यूक्लियो। आपने कहा ना डीएनए की एक वो एंटी पैरेलल चेन होती है, वो क्या होती है? पॉलीन्यूक्लियोटाइड। तो बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड, तो शुरुआत तो दो से करोगे, भाई डाइमर बनेगा, ट्राइमर बनेगा, तभी तो पॉलीमर बनेगा। तो आपको बताना है दो न्यूक्लियोटाइड के बीच में बना बॉन्ड। एलिमिनेशन ऑफ वाटर ठीक है, और नहीं ध्यान है तो एलिमिनेशन ऑफ स्मॉल मॉलिक्यूल लिख सकते हो, ठीक है। तो bond formed between two nucleotide, ठीक है, two nucleotide is called phosphodiester bond. दो न्यूक्लियोटाइड के मध्य बना बंध, है ना, आप लिख सकते हो by the elimination of water, जल के अणु के त्याग द्वारा फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड। अब उसने कहा एक शब्द में आंसर दो तो आपको पूरा स्ट्रक्चर बना के समझाने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। R X plus two N A बोलो, और ये ड्राई ईथर है ना, ये तो जानी पहचानी रिएक्शन होनी चाहिए, एक का दो है ना, R X plus two N A, फिर वापस आर एक्स, और सोडियम है, हमने रखना है यहाँ पे ड्राई ईथर। हाँ कौन सी है? वुर्ट्ज़ रिएक्शन, तो फेमस रिएक्शन है भाई, तो हम कहेंगे ये रिएक्शन हमारी है वुर्ट्ज़ रिएक्शन, सिर्फ नाम पूछ रहा है और इजी कर दिया उसने काम, ठीक है। याद होनी चाहिए इक्वेशन वुर्ट्ज़ रिएक्शन, ठीक है। चलो अब आपको ट्रू और फॉल्स का जवाब देना है। साइनाइड को 250 डिग्री सेंटीग्रेड पे गर्म करूं तो आइसोसाइनाइड बनता है, सही कि गलत?
फॉल्स। देखो साइनाइड ज्यादा स्टेबल होता है, है ना, आपने ज्यादातर रिएक्शन साइनाइड की पढ़ी है। आइसोसाइनाइड कम स्टेबल होता है, तो आप ज्यादा स्टेबल को गर्म करोगे और वो कम स्टेबल बनाएगा, ऐसा कैसे पॉसिबल है? उल्टा पॉसिबल है। आइसोसाइनाइड को 250 डिग्री सेंटीग्रेड पे गर्म करो तो आपका आंसर साइनाइड हो सकता था, उसमें कोई तकलीफ नहीं, ये सही है, यानी तो उल्टा दे दिया तो ये फॉल्स है, ठीक है, तो यहां लिख दो false. Next EDTA, full form बोलो ईडीटीए का। हम्म, ईडीटीए इथाइलीन, डी से डाई अमीन, टी से टेट्रा एसीटेट, ठीक है। अब इसका स्ट्रक्चर भी आना चाहिए, ये जेई 2010 में भी आ चुका है सवाल, है ना। इथाइलीन डाई अमीन, तो देखो इथाइलीन, ईथ मतलब दो कार्बन, लीन मतलब लगातार, एमीन NH2, NH2, लेकिन मैं NH2 लिखूं कैसे? आप टेट्रा बोल रहे हो, चार वैलेंसी खाली मांग रहे हो, तो फिर NH2, NH2 थोड़ा लिखूंगी, चार एच हटाओ। और acetate C H three C O O होता है, पर जोड़ना तो ऐसे पड़ेगा ना, C H two C O O minus, फिर C H two C O O minus, ठीक है, again C H two C O O minus, और ये भी, ठीक है। अब मुझे बताओ इसमें कितने डोनर एटम है? ये ऑक्सीजन डोनेट करेगा जो माइनस वाला है, तो हम कहेंगे एक तो ये डोनर एटम है, ये भी है, ये नाइट्रोजन लोन पेयर लेके बैठा है, ये भी लोन पेयर लेके बैठा है ना, ये दो नाइट्रोजन पे एक लोन पेयर है, फिर ये भी डोनर एटम है और ये भी है। तो आप कहोगे ईडीटीए में डोनर एटम, दाता परमाणु की संख्या 6 है, तो 6 डोनर एटम वाले को क्या बोलते हैं? हेक्साडेंटेट। फिलहाल क्वेश्चन में क्या दिया है, तो ट्रू हुआ कि फॉल्स हुआ? फॉल्स हुआ, है ना, लेकिन ये भी आना चाहिए, ये सवाल इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ईडीटीए का स्ट्रक्चर हर बच्चे को याद होना चाहिए, डेंटिसिटी याद होनी चाहिए, डोनर एटम पता होना चाहिए, ठीक है। और इसका चार्ज भी याद रखना, ईडीटीए का चार्ज कितना हुआ? 4 एसीटेट है ना, तो इसका चार्ज है माइनस का 4। इतनी बात क्लियर है। चलो ग्लिसरॉल का आईयूपीएसी बोलो, ग्लिसरॉल क्या लिखूं? 3 कंटिन्यू कार्बन और 3 कंटिन्यू OH, तो इसका आईयूपीएसी क्या है? इस कंपाउंड का जो मैं बना रही हूं, प्रोपेन है, 3 कार्बन सिंगल बॉन्ड प्रोपेन है, फिर 1 2 3 ट्राई ऑल, तो ये होना चाहिए। आपके पास क्या है? गलत है, तो ये आपका फॉल्स हो गया, ठीक है। एल्डोल कंडेंसेशन में सिनेमिक एसिड बनता है, एल्डोल में तो एल्डोल ही बनेगा, एल्डोल में क्या बनेगा? एल्डोल बनेगा। गरम कर भी दोगे तो एल्डिहाइड रहेगा या कीटोन रहेगा, एसिड कब से बनेगा?
नहीं बनेगा।
एल्डोल कंडेंसेशन में नहीं बनता। आगे आप ऑक्सीडाइज कर लो वो एक अलग चीज है, लेकिन ड्यूरिंग एल्डोल कंडेंसेशन थोड़ा ना बनेगा। एसिड कैसे बनाओगे? पॉसिबल नहीं।
नहीं है।
तो आप लिखोगे नहीं ये फॉल्स है। विटामिन सी रेटिनॉल होता है क्या? क्या होता है विटामिन सी?
Vitamin A.
हाँ विटामिन ए होता है रेटिनॉल तो। विटामिन
दोनों लिया है।
ऊपर वाला गलत है, नीचे वाला सही है।
अच्छा यूं है क्या? <laughs> नहीं, विटामिन सी पकड़ते हैं, ठीक है। विटामिन सी का केमिकल नेम रेटिनॉल है, गलत है ना। विटामिन सी का क्या होता है केमिकल नेम? क्या होता है? स्कॉर्पियो,
Ascorbic
Ascorbic.
Ascorbic Acid है ना।
acid.
विटामिन सी एस्कॉर्बिक एसिड होता है और इसका रेटिनॉल नहीं है, तो ये फॉल्स हो गया, ठीक है। Protein is the polymer of amino acid.
Yes ma'am.
Protein polymer है, प्रोटीन की बेसिक यूनिट क्या होती है? Amino acid. अगर मैं प्रोटीन का हाइड्रोलिसिस करूं तो सबसे पहले क्या मिलेगा? ये कहां से आया भाई? प्रोटीन का हाइड्रोलिसिस पॉलीपेप्टाइड। प्रोटीन के जल अपघटन पे पॉलीपेप्टाइड बनता है। और अगर मैं पॉलीपेप्टाइड का हाइड्रोलिसिस करूं, सारे पेप्टाइड अलग हो जाएंगे, मतलब आपको सबसे एंड में क्या मिलेगा? Amino acid. कौन सा? Alpha amino acid. बोलो सही है, है ना। दस हजार तक मोलर मास होता है तो पॉलीपेप्टाइड, दस हजार से ज्यादा होता है तो प्रोटीन। आई बात समझ? और खुल जाएगा तो, तो है ही। तो प्रोटीन अल्फा अमीनो एसिड या अमीनो एसिड का पॉलीमर है, ये सही है, ठीक है, तो ट्रू कर देते हैं। नेक्स्ट, क्या समझते हैं प्रोटीन के डीनेचुरेशन से?
प्रोटीन के फिजिकल चेंजेस की वजह से शेप में चेंज आता
हाँ, when proteins are subjected to physical change, जब प्रोटीन में भौतिक परिवर्तन किया जाए, कैसे करेंगे फिजिकल चेंज?
Change.
क्या करूं?
Temperature में चेंज कर दिया।
टेम्परेचर चेंज करूं, ठीक है, मान लो प्रोटीन को गर्म कर दिया, और
प्रेशर।
हाँ बोलो
प्रेशर।
प्रेशर।
पीएच चेंज, है ना। हम टेम्परेचर चेंज कर सकते हैं, पीएच चेंज कर सकते हैं, मतलब on adding small amount of acid, या तुम मिलाओ बेस, या मिलाओ हैवी मेटल सॉल्ट, या यूवी लाइट, है ना, धूप में सड़ जाता है ना, तो यूवी लाइट, लाइट, ठीक है, इनसे भी प्रोटीन का स्ट्रक्चर जो है है ना, प्रोटीन का स्ट्रक्चर जो है वो क्या हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है। इस घटना को क्या कहते हैं, डीनेचर। डी मतलब डिलीट, उसकी नेचुरलिटी डिलीट होगी। जैसे बॉइलिंग ऑफ एग, तो अंडा उबल गया था वो प्रोटीन वैसा थोड़ा ना रहेगा। या फिर कर्डलिंग ऑफ मिल्क, दूध से दही बनना, दूध में प्रोटीन है ना, आई बात समझ में, लेकिन दही में उतना प्रोटीन थोड़ा ना जितना आपका दूध में मिलेगा। तो हम कहेंगे ना स्ट्रक्चर ही बिगड़ गया ना, तो बात तो वही थी सारी, ठीक है। इस घटना को कहते हैं विकृतीकरण, डीनेचुरेशन, ठीक है। नेक्स्ट, पेप्टाइड बॉन्ड की डेफिनेशन लिखनी है, क्या लिखूं?
दो अमीनो एसिड के बीच
दो अमीनो एसिड के बीच, हाँ वाटर एलिमिनेट हो जाएगा, तो bond formed between two amino acid by
वाटर एलिमेंट हो जाएगा।
elimination of water.
elimination of water, दो अमीनो अम्ल के मध्य जल के अणु के त्याग द्वारा बना बंध, एलिमिनेशन ऑफ वाटर, उसे हम क्या कहेंगे? पेप्टाइड बॉन्ड, ठीक है। तो इसको बना के बताओ क्या बनाऊं? Amino acid R C H N H two और सी ओ ओ एच, ठीक है। फिर एक का तो एसिड लेना है और दूसरे से N H two basic group लेना है, ठीक है। ये हो गया आर और सी ओ ओ एच, क्लियर। अब वाटर एलिमिनेट करना है, अब जो बनेगा उसे हम बोलेंगे पेप्टाइड बॉन्ड, यानी R C H N H two. Highlight करना है आपको पेप्टाइड बॉन्ड को, C double bond O N H, फिर C H R C O O H, ठीक है। तो आपको समझाना है कि ये जो बॉन्ड बनाना, ये आपको एग्जाम में हाईलाइट करके दिखाना है। इस बॉन्ड को क्या बोलेंगे? पेप्टाइड। प्रकृति कैसी है, फंक्शनल ग्रुप कौन सा है पेप्टाइड बॉन्ड का?
Amide.
अमाइड। पेप्टाइड बॉन्ड का फंक्शनल ग्रुप क्या है? अमाइड। सेम चीज तुम्हें देखने को मिलेगी नायलॉन डबल सिक्स, कल से पढ़ रहे हैं अपन। नायलॉन डबल सिक्स में एक तो एसिड होता है, एक अमाइन होता है, तो एसिड तो इधर भी है और अमाइन इधर है, तो वहां पे भी इस तरह का बॉन्ड बनेगा। तो तुमसे पूछे कौन से पॉलीमर में पेप्टाइड बॉन्ड है, तो अभी प्रोटीन ध्यान है, ऑप्शन में प्रोटीन है ही नहीं, ऑप्शन में नायलॉन डबल सिक्स तो सही है, उसमें होगा, है ना, क्योंकि उसमें भी बेसिकली इसी तरह का स्ट्रक्चर आता है। हालांकि नंबर ऑफ कार्बन डिफरेंट होते हैं, बट ये चीज मुझे मिल जाएगी। तो पेप्टाइड तो कंसीडर करेंगे ना, बाकी कुछ भी हो लेफ्ट राइट ऐसे। नेक्स्ट, अमाइंस आर बेसिक। क्यों भाई अमाइंस बेसिक क्यों है?
हाँ, अमाइंस में नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन पे क्या है? Lone pair. अब अगर लोन पेयर अवेलेबल हो तो दान किया जा सकता है, है ना। तो ऐसे कंपाउंड जिनमें लोन पेयर अवेलेबल हो उसको डोनेट किया जा सकता है। और लुईस ने क्या कहा, अगर आप लुईस लोन पेयर डोनेट करोगे तो लुईस आपको क्या मानेगा? बेस। तो लुईस बेस है, क्लियर है, कोई डाउट नहीं। तो अमाइंस आर बेसिक, रीजन आपके पास है। फिर ये भी सरल है, मिथाइल अमाइन से इथाइल अमाइन बनाओ, कार्बन बढ़ाना है तो कार्बन बढ़ाऊं तो सही, कैसे बढ़ाऊं, डायरेक्ट तो नहीं बढ़ा पाएंगे। मिथाइल अमाइन से इथाइल अमाइन क्या करूं? देखो अगर मेरे पास है ना मिथाइल क्लोराइड होता तो मेरे लिए हर चीज आसान होती। अगर मेरे पास मिथाइल क्लोराइड होता तो मैं KCN ले लेती, तो तुम्हें दिख ही रहा है ये KCl गायब हो जाता, मिथाइल साइनाइड बना लेते,
नाइट्रोजन लगवाना पड़ेगा पहले इसको।
है ना। और मिथाइल साइनाइड का मैं रिडक्शन कर दूं, बोलो साइनाइड का रिडक्शन कर दूं, भाई एच इधर दो, एच इधर दो, डबल बॉन्ड, फिर एच इधर दो, एच इधर दो, सिंगल बॉन्ड, तो मैं अमाइन तो पहुंचा सकती थी, दो कार्बन, है ना। अब है ना देखो तुम्हें लगे कि भाई मिथाइल क्लोराइड होता तो बना लेते, लेकिन हमारे पास तो मिथाइल अमाइन। अब यहां से यहां जाने के दो तरीके हैं, एक आपके एनसीईआरटी में है, एक एनसीईआरटी में नहीं है, है ना। देखो सबसे सिंपल तो है कि आप मिथाइल अमाइन की रिएक्शन नाइट्रोसिल क्लोराइड से करा दो, NOCl, लो NOCl से करा देती हूँ, क्या जाएगा देखो, वाटर गया, नाइट्रोजन गया, आप पहुंच गए ना यहाँ, है ना।
H two O N
लेकिन नहीं ये तो एनसीईआरटी में ही नहीं, आप कहाँ से उठा के लिए, तो बात तो सही है। तो तुम्हें याद हो तो मैंने तुम्हें सिखाया था मिथाइल अमाइन, एक तो तुम्हें पता है BDAC diazotization, benzene diazonium chloride, तो हमने कहा था एनिलीन ले लो, HNO2 ले लो, HCl ले लो, तो बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड, वैसे मिथाइल डाइएजोनियम क्लोराइड, लेकिन ये तो स्टेबल नहीं है, ये स्टेबल नहीं है तो इसके साथ वाटर बनेगा और ये अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अगर मैं इसका डाइएजोटाइजेशन करूं तो मीथेनॉल बन जाता है, और मीथेनॉल से मिथाइल क्लोराइड लाना कौन सी बड़ी बात है। तो हमारे पास तीन तरीके, या तो PCl5 ले लो, PCl3 ले लो, SOCl2 ले लो, या डायरेक्ट HCl ले लो। HCl भी जाएगा तो वाटर जाएगा, तो यहाँ आ जाओ। तो ये तो एनसीईआरटी का तरीका, आपको यूं जाना है, है ना। और एक ये टिल्डेंस रिएजेंट कहीं ना कहीं मिल जाता है आपको, है ना। NOCl को क्या बोलते हैं, टिल्डेंस रिएजेंट, ठीक है। ये जिसको याद नहीं है वो नोट करेगा।
क्लियर? एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग चलना है तो यूँ ही चलना पड़ेगा, और बाकी ये भी कर सकते हैं आप, कन्वर्ट करना है तो। चले आगे, केसीएन से साइनाइड, साइनाइड का रिडक्शन अमाइन, ठीक है। डीकार्बोक्सिलेशन क्या समझते हैं डीकार्बोक्सिलेशन से?
बाहर निकालना।
CO2 निकलना, है ना, कोई अभिक्रिया के दौरान CO2 का बाहर निकलना, ठीक है, evolution of CO2 during a chemical reaction, उसे हम कहते हैं डीकार्बोक्सिलेशन। डी मतलब डिलीट, कार्बोक्सिलिक एसिड यानी COH, तो COH से बाहर क्या आएगा? CO2। अब मैं डीकार्बोक्सिलेशन करना तो चाहती हूँ, यूज क्या करूँ, क्या यूज करो, कौन सा ऐसा रिएजेंट ले लो कि डीकार्बोक्सिलेशन पक्का हो जाएगा? बोलो, पढ़ा रखा है भाई, ऐसा क्या ले कि हंड्रेड परसेंट डीकार्बोक्सिलेशन होगा?
Carboxylic
soda lime. Carboxylic acid तो ले, पर उसको निकालूँगी कैसे, CO2 कैसे बाहर आएगा? Soda lime. और सोडा लाइम का फॉर्मूला बोलो।
NaOH and CaO.
हाँ कल ही पढ़ाया शायद, हाँ तो आज याद नहीं है। सोडा और lime, NaOH, caustic soda, calcium oxide, lime, ठीक है। और डीकार्बोक्सिलेशन, मान लो मुझे ऐसा कुछ दे रखा है, कार्बोक्सिलिक एसिड का sodium salt R C O O N A, और आपको दे दिया सोडा लाइम, सिर्फ वो कहते हैं कि इसको सोडा लाइम के साथ गर्म करो, है ना, हीट करना पड़ेगा। तो देखो यहाँ तक तो बाहर निकालना है, सोडियम कार्बोनेट निकाल दो, मुझे तो CO2 निकालना है, CO2 NaOH mix हो जाएगी तो सोडियम कार्बोनेट। मेरा answer R single bond H alkane plus sodium carbonate, है ना। अगर तुम्हें कह दे कि भाई आप है ना ऐसा करो, सोडियम एसीटेट को C S three C O O N A, sodium acetate को सोडा लाइम के साथ गर्म कर दो, तो तुम क्या करोगे, क्या चॉइस है तुम्हारे पास? इन सबको बाहर निकाल दो, तो आंसर क्या है, मीथेन, ठीक है। तो what happens when sodium acetate is heated with soda lime, तो एल्केन बनेगा, तो एसीटेट है तो मीथेन बनेगा, प्रोपियोनेट है तो इथेन बनेगा, और ब्यूटेनॉइड है तो प्रोपेन।
Alkane
एक कार्बन पीछे चलो, CO2 बाहर जा रहा है ना, तो एक कार्बन पीछे चलो। और सोडियम बेंजोइट है तो बेंजीन। सोडियम बेंजोएट है तो बेंजीन। क्या काम आता है सोडियम बेंजोएट?
Food preservative.
Food preservative. याद होना चाहिए, सोचना नहीं है। कल पढ़ा है तो आज तो मतलब ऑन द टिप्स होना चाहिए, याददाश्त चली जाती है। चलो साइनोहाइड्रीन से क्या समझे? साइनो मतलब साइनाइड, हाइड्रीन मतलब OH। एक ही कार्बन पे साइनाइड भी है और OH भी है, तो उसे क्या बोलेंगे? साइनोइड। अब तुम सोचो एक ही कार्बन पे साइनाइड है, मतलब मैं कुछ लेऊँगी तो उसमें साइनाइड तो होना चाहिए, और OH भी है। OHCN तो मेरे पास होता नहीं है, मैं सिर्फ HCN ला सकती हूँ, तो HCN तो मैं लेके आऊँगी, सामने वाले के पास O होगा और कार्बनिक कंपाउंड होगा, ऑर्गेनिक कंपाउंड होगा, मतलब C डबल बॉन्ड हो तुम ले आओ, हाइड्रोजन साइनाइड हम ले आते हैं और साइनोहाइड्रीन बन जाएगा। एरो में क्या लिखो, बस एक बात का जवाब दे दो। ये हाइड्रोजन साइनाइड स्ट्रॉन्ग एसिड है, वीक एसिड है? वीक। तेज एसिड आपके वही है, sulphuric acid, nitric acid, HCl है ना, ये तेज पड़ते हैं। ये क्या है? वीक एसिड। तो ये मना कर देगा भाई मैं तो एच नहीं दूँगा, तो हम कहेंगे नहीं तू क्या, कोई भी देगा, अगर मैं मीडियम क्या कर लूँ, मिला लो बेस, अब देना ही पड़ेगा, मना कैसे होगा। तो ये आपका बेसिक मीडियम में H प्लस दे देगा और साइनाइड माइनस, है ना। आपको बस पता होना चाहिए मुझे यूज क्या करना है, टेक्निक क्या यूज करनी है। और अब ये तुम्हें पता है सी डबल बॉन्ड कहाँ टूटेगा, ओ पे, तो ओ क्या बनेगा, सी क्या बनेगा, अब सी पे जाके कौन अटैक करेगा, और ओ के साथ, तो आ गया ना, एक ही कार्बन पे साइनाइड भी हो, OH भी हो, उस कंपाउंड को मुझे क्या कहना चाहिए, साइनोहाइड्रीन। बोलो, तो ये साइनोहाइड्रीन है। अब एल्डिहाइड लोगे तो aldehyde cyanohydrin, acetone cyanohydrin, acetaldehyde cyanohydrin, ये आपको दिमाग लगाना है। क्लियर? किसी एक एग्जांपल समझा दो, मीडियम याद रखना जरूरी है, बेसिक मीडियम, ठीक है। रिएक्शन याद है, मीडियम याद नहीं है तब भी लिखनी है, नंबर कट जाएँगे। क्लियर? आगे बढ़े। नेक्स्ट, डबल सॉल्ट और कॉम्प्लेक्स सॉल्ट में क्या डिफरेंस है बताओ। पहले तो एग्जाम्पल दो, कोई एक डबल सॉल्ट बताओ, द्विक लवण, मोहर सॉल्ट, FAS, सही है। तो मोहर सॉल्ट का फॉर्मूला बोलो, प्रैक्टिकल में किया था ना, फेरस अमोनियम सल्फेट, तो ferrous sulphate ammonium sulphate dot, ओहो तुम्हारा एग्जाम सबसे पहले है, six H two ferrous ammonium sulphate, सही है। और कॉम्प्लेक्स सॉल्ट बोलो कोई एक एग्जाम्पल, पोटेशियम फेरोसाइनाइड K four F E C N six. ये आपको एग्जाम में नहीं लिखना है, एंड में लिखना है, शुरू में नहीं लिखना, आपको सोचना है कि भाई क्या होता है। देखो वहाँ लीगेंड कंपलसरी है, यहाँ कौन सा लीगेंड है? नहीं। अब ये तो पानी में पूरा घुल जाएगा और वो तो कॉम्प्लेक्स है, मैंने कहा था square bracket as it is रहेगा। तो सबसे बेसिक डिफरेंस लिखो जिसके नंबर मिलने के चांसेस सबसे ज्यादा है, है ना। तो मैं लिख दूं ये कंप्लीटली डिसोसिएट या completely ionised in aqueous solution, जलीय विलयन में पूर्णतया आयनित हो जाता है। हिंदी में लिख रहे हो तो जलीय विलयन में पूर्णतया आयनित हो जाता है, completely ionised in aqueous solution. लेकिन वहां क्या लिखोगे? आंशिक, है ना, पार्शियली आयोनाइज्ड भी पूरा कैसे होगा? तो ठीक है, partially ionised in aqueous solution, ठीक है। अब देखो पूरा ही आयोनाइज्ड हो गया, मतलब खुद का तो एग्जिस्टेंस ही खत्म, है ना। तो इसका खुद का कोई एक्वस सॉल्यूशन में, में, अ, क्या बोलते हैं, एग्जिस्टेंस नहीं है। तो आपने जो थियरी पढ़ा था, do not maintain its identity in aqueous solution, ये जलीय विलयन में अपना अस्तित्व खो देता है खुद का। तो यार पानी में फिट के घुली हुई आपको देख के थोड़ा पता चलेगा, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, पार्शियली है, तो फिर वो गायब तो नहीं होने वाला है, है ना। तो आप क्या लिखोगे, मेंटेन इट्स आइडेंटिटी, है ना, maintain its identity in aqueous solution, ठीक है, एक चीज। फिर यहाँ लीगेंड होता है, यहाँ लीगेंड नहीं होता है, है ना। फिर तुमने पढ़ा था यहाँ मेटल की दो वैलेंसी होती है, वर्नर थियरी पढ़ी थी ना, प्राइमरी वैलेंसी, सेकेंडरी वैलेंसी, यहाँ तो एक ही तरह की वैलेंसी। फिर डबल सॉल्ट में दो सिंपल सॉल्ट का कॉम्बिनेशन होता है, यहाँ दो सिंपल सॉल्ट हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते, है ना भाई। जैसे इसमें तो आगे आयन है तो जरूर तुमने के सी एन और एफ ई सी एन मिलाया है तब बना F E C N whole two मिलाया है, लेकिन N I C O whole four उसमें कहाँ मिलाया, यहाँ F E C O whole five वहाँ कहाँ है दो सॉल्ट। तो यहाँ दो सिंपल सॉल्ट होना कंपलसरी है, वहाँ ऐसा कुछ भी जरूरी नहीं है, ऐसा आप लिख सकते हो, ठीक है। एग्जाम्पल लास्ट में लिखने, शुरू में नहीं डालना है। Next, coordination sphere. Coordination sphere समझे, जैसे मान लो कि मेरे पास ये कॉम्प्लेक्स है N I C O whole four, है ना, ठीक है। यहाँ चलो इसको नहीं, कोऑर्डिने दो तरह के स्फीयर पढ़ाए थे ना, आयोनिक स्फीयर और कोऑर्डिनेशन स्फीयर। वापस ये एग्जांपल लेती हूँ, K four F E C N whole six, तो ये कैसे टूटेगा, फोर के प्लस, और ये क्या बनेगा, F E C N whole six minus four. तो किसी कॉम्प्लेक्स में जो बाहर का आयन है जो आयोनाइज्ड हो जाता है उसको क्या बोलते हैं, आयोनिक स्फीयर। लेकिन स्क्वायर ब्रैकेट वाली स्पीशीज जो लीगेंड के साथ बंधी हुई है, कॉम्प्लेक्स में मेटल पार्ट जो लीगेंड के साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड के थ्रू बंधा हुआ है उसे क्या कहते हैं, कोऑर्डिनेशन स्फीयर, कोऑर्डिनेशन एंटिटी, आगे बात समझ में? ये तो इसमें तो एक फिक्स्ड ज्योमेट्री मिलेगी, सेंटर में एफ ई है, साइड में छह साइनाइड है और छह की ज्योमेट्री क्या होती है, ऑक्टाहेड्रल। तो यहाँ आपको एक परफेक्ट ज्योमेट्री मिलती है, इसलिए हम इसको कोऑर्डिनेशन एंटिटी, समन्वयी मंडल कहते हैं। क्लियर है? कोई डाउट नहीं यहाँ तक, है ना? चलो अब इनके आईयूपीएसी लिखने हैं। लो आई गया, इतनी देर से ढूंढ रहे थे। N I C O whole four, आगे पीछे कोई नहीं इसके, तो सीधा लीगेंड नंबर से शुरू करेंगे। कितने लीगेंड? चार, तो चार के लिए टेट्रा, सीओ का विशेष नाम कार्बोनाइल, तो tetra carbonyl, metal nickel, oxidation state zero, तो टेट्रा कार्बोनाइल निकल जीरो। बोलो कोई तकलीफ हो तो नहीं, ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो। यहाँ देखो दो सोडियम, दो लिख देती हूँ, निकल को एक्स लिख देती हूँ, सी एल माइनस वन छः, तो छः से मल्टीप्लाई कर लो, एक्स की वैल्यू फोर, ठीक है। अब अगर काउंटर आयन सबसे बाहर कुछ है तो सबसे पहले उसका नाम, सोडियम लिखूं कि डाई सोडियम लिखूं? सोडियम, बाहर वाले का नंबर मेंशन नहीं करा, सिर्फ नाम लिखो तो हम कहेंगे भाई तो सोडियम है, तो सोडियम। अब लीगेंड संख्या कितने लीगेंड है? छह, तो हेक्सा क्लोरिडो, हेक्सा क्लोरिडो, फिर निकलेट। जब लीगेंड के पीछे वो लग रहा है तो उधर भी हो, कॉम्प्लेक्स नेगेटिव है, आपने सोडियम लिख दिया मतलब अब माइनस है, तो माइनस के हिसाब से लिखो ना, तो निकलेट, तो हेक्सा क्लोरिडो निकलेट और ऑक्सीडेशन स्टेट फोर, बस। बोलो दो आईयूपीएसी नाम लिखने थे, ये सबसे इजी है और नंबर पूरे हैं इसमें, इसको करके जाना एग्जाम में। क्लियर है? कोई डाउट नहीं यहाँ तक? नेक्स्ट, अब फॉर्मूला बनाओ। देखो टेट्रा अमाइन मतलब चार तो कहीं ना कहीं अमोनिया लेके बैठे हो, ठीक है भाई, टेट्रा अमाइन चार अमोनिया, डाई एक्वा दो वाटर, ठीक है, कोबाल्ट मतलब मेटल तो आगे आता है, कोबाल्ट, कोबाल्ट थर्ड मतलब ये खत्म हो गया यहाँ पे, है ना, कोबाल्ट थर्ड मतलब ऑक्सीडेशन स्टेट आ गई, यानी ये कॉम्प्लेक्स खत्म, और क्लोराइड मतलब एंड में कहीं सीएल है। अब ये सी एल वन ए टू है, क्योंकि डाई क्लोराइड भी होता तो ये डाई तो लिखता नहीं, ट्राई होता तो ये लिखता नहीं, तो मुझे पता लगाना पड़ेगा कितने सी एल है, ठीक है। तो मैं कहूंगी ओके ऑक्सीडेशन स्टेट पकड़ लेते हैं। कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है? तीन, तो भाई ये तो तीन है, ये तो न्यूट्रल है और ये भी जीरो, लेकिन सी एल तो माइनस वन है, तो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर का चार्ज और बाहर का चार्ज बराबर आना चाहिए। तो यहाँ तो आप तीन लेके बैठे हो, यहाँ माइनस वन है, किससे मल्टीप्लाई करूँ? तीन से, यानी ये फॉर्मूला सेम रहेगा, सी एल थ्री हो जाएगा। सही है भाई, ये न्यूट्रल है, न्यूट्रल है, कह रहा है मैं प्लस तीन हूँ, तो ये प्लस तीन सेटिस्फाई कैसे होगा, या माइनस तीन आना चाहिए, तो आपको यहाँ क्या लिखना है, सी एल थ्री, बोलो।
है ना। और एग्जाम में वो नहीं चेक करेगा आपने कैसे किया, आपको सीधा फॉर्मूला लिखना है, और आपने कैसे भी लिखा है वो आपकी इच्छा है, करेक्ट आंसर देना है, ठीक है। अब देखो पोटेशियम तो के, अब हेक्सासाइनाइडो छह साइनाइड है, और फेरेट मतलब एफई, तो ये तो F E C N whole six है ना। अब चार्ज सेट करो तो देखो पोटेशियम तो हम पता ही ना प्लस वन होता है, और फेरेट कितना है थर्ड, ये कह रहा है इसका चार्ज तो तीन है, एक साइनाइड माइनस वन होता है, सी एन माइनस वन होता है, तो छह साइनाइड कितने हुए माइनस छह, तो तुम कहोगे मेरे तो इधर माइनस तीन है और हम तो कह रहे हमारा तो एक चल रहा है, तो किससे मल्टीप्लाई करना है तीन से, यानी पोटेशियम आपके पास तीन होने चाहिए, क्लियर? क्योंकि एफ ई वैसे कर लो, एफ ई प्लस तीन है, छह साइनाइड माइनस छह, तो अंदर का चार्ज माइनस तीन, तो बाहर का चार्ज प्लस तीन, तो एक पोटेशियम तो एक चार्ज देगा ना, तो के थ्री कर दो। समझ में आ गई बात, कोई दिक्कत नहीं, ऐसे शॉर्ट शॉर्टकट बिठाना आपको। शुद्ध जल की मोललता, बोलो मोललिटी क्या होती है, मोल पर केजी, है ना। अब देखो ये बड़े क्वेश्चंस में वैसे तो आंसर पचपन पॉइंट पांच होता है, फिफ्टी फाइव पॉइंट फाइव, लेकिन आपको पूछा तो करना पड़ेगा। मोललिटी मतलब मोल पर केजी, तो लेना तो तुम्हें प्योर वाटर है, तो पानी एक किलो लेना पड़ेगा, ठीक है। तो एक किलो पानी, तो वाटर का मास आप लिख दो, पानी ले लिया एक किलो मतलब हजार ग्राम, ठीक है। और वाटर का मोलर मास कितना एटी, तो मोल कितने आए थाउजेंड अपॉन एटी, ये आपका पचपन पॉइंट पांच होता है, ठीक है। तो fifty five point five mole पर केजी, एक किलो पानी ले आना, तो आंसर आपका फिफ्टी फाइव पॉइंट फाइव। तो आपको स्मॉल एम भी ये लिखना है, fifty five point five moles पर केजी। बोल, सिंपल है, इसमें क्या करना है, क्लियर? आगे बढ़ जाए। रिवर्स ऑस्मोसिस डायग्राम से समझाओ। देखो रिवर्स ऑस्मोसिस मतलब ऑस्मोसिस का उल्टा। अब मान लो अगर तुम भूल गए तो टेंशन नहीं लेनी है, आप लिख दो वो प्रोसेस है ना जिसमें ऑस्मोसिस क्या हो जाए, रिवर्स हो जाए। इसमें नंबर नहीं है ना। ऑस्मोसिस में क्या होता था, सॉल्वेंट कहाँ चलता था, सॉल्यूशन की तरफ चलता था। भाई पानी है और ग्लूकोज का पानी और चाशनी भर दूं तो पानी चलेगा ना, चाशनी तो नहीं चलेगी ना, ऑब्वियस है ना। तो सॉल्वेंट हमेशा सॉल्यूशन की तरफ चलता था, जहां सॉल्वेंट की हाई कंसंट्रेशन, और सॉल्वेंट है तो अकेला ही ऐसे, ठीक है। तो ये तो ऑस्मोसिस है और वो चलता था तो प्रेशर लगाया था, है ना। तो अगर मैं क्या करूं, इतना प्रेशर लगाऊं कि सॉल ऑस्मोसिस के प्रोसेस क्या हो जाए, रिवर्स हो जाए, तो इस घटना को क्या बोलेंगे, रिवर्स ऑस्मोसिस, ठीक है। तो आप इसको इस डायग्राम से समझाओ, तो आपकी थियरी थोड़ी उन्नीस बीस होगी ना, तब भी नंबर मिल जाएंगे। Board Exams है ना, तो आपको इस तरह से एक्सप्लेन करना रहेगा।
अब देखो रिवर्स ऑस्मोसिस समझाना है ना, ये नल लगा हुआ है अपना, तो यहाँ से प्योर वाटर आएगा कि नमक वाला पानी आएगा? क्यों आएगा? अपन तो पानी घर में आरओ लगा होता है ना। देखो रिवर्स ऑस्मोसिस मतलब आरओ, घर में आरओ लगा होता है तो नल से पानी आता है कि खारा पानी आता है? कि खारा पानी आता है? पानी आता है ना, तो यहाँ से पानी निकलना चाहिए। तो पहले तो दिमाग लगाओ, क्योंकि एग्जाम में इतने उलझे हुए होगे ना, कुछ ना कुछ उल्टा करोगे। तो यहाँ प्योर वाटर है, तो यहाँ भाई नल तो यहाँ से लगा हुआ है ना, प्योर वाटर ही आना चाहिए ना ऐसे। तो यहाँ प्योर वाटर है, और ये जो ऊपर टंकी से आता है वो सॉल्टी वाटर है, तो यहाँ आपका सॉल्टी वाटर है। अब मैं कुछ नहीं करूँ, मैं मशीन ऑन नहीं करूँ, तो ऑब्वियसली मैंने तुम्हें कहा था कि यहाँ सिंपल पानी है, यहाँ ग्लूकोज वाटर है, तो पानी इधर चलेगा। तो नॉर्मली तो क्या होता है, सॉल्वेंट सोल्यूशन की तरफ चलता है, और चलता है तो बीच में क्या होना चाहिए, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, अर्धपारगम्य झिल्ली। तो ये यहाँ चलेगा, बिल्कुल चलेगा, तो ये प्रेशर लगाएगा। अब मुझे प्रोसेस को उल्टा करना है तो मैं इससे ज्यादा प्रेशर लगा दूं, ठीक है। तो ये आपका यहाँ है ना, तो यहाँ आपको बताना है कि applied pressure P external greater than क्या हो जाए, ऑस्मोटिक प्रेशर। तो आपको बताना है if pressure more than osmotic pressure is applied towards salty water या solution, then process of osmosis is reversed. आई बात समझ में? यदि लवणीय जल पे, है ना, सॉल्टी वाटर, लवणीय जल, सॉल्टी वाटर लिखो सोल्यूशन, तो अगर सॉल्टी वाटर वाले सोल्यूशन पे, लवणीय जल पे, विलयन पे परासरण दाब ऑस्मोटिक प्रेशर से ज्यादा प्रेशर अप्लाई करूं तो आप लिख दो process of osmosis is reversed, परासरण की क्रिया व्युत्क्रम हो जाती है। और सही से समझाना है तो आप क्या लिखोगे, water from salty water move towards pure water through SP, है ना। इसमें तुम्हारी गलती होने के चांसेस ज्यादा है। हालांकि ये तो ही ना, खारा पानी में क्या नमक तो आपका पीछे रह जाता है, पानी की टंकी से क्या होता है, गंदा पानी आ रहा है, जो भी पानी आ रहा है उसमें इंप्योरिटीज है, तो आपको तो प्योर वाटर मिलता है ना भाई। तो बाकी ये आपका फिल्टर थोड़े टाइम में चेंज होता है, खराब हो जाता है जो ये। और तुम्हें पता है आरओ बिना मशीन के तो चलेगा नहीं, तो बिना मशीन है तो प्रेशर लगा रही है, तो थोड़ा महंगा पड़ता है ये, ठीक है। तो अब इसको डेफिनेशन बना के लिख दोगे, है ना, तो आप इसमें लिख दो भाई वो घटना जिसमें परासरण व्युत्क्रम हो जाता है, रिवर्स हो जाता है, लेकिन हो कैसे जाता है, एक्स्ट्रा प्रेशर, एक्सटर्नल प्रेशर, बाहरी दाब अगर परासरण दाब से क्या कर दिया जाए, ज्यादा कर दिया जाए। If external pressure more than osmotic pressure is applied then pressure, uh, process of osmosis can be reversed. अब इससे तो डेफिनेशन ही पूछी, वो कहते हैं क्या यूज है, बोलो क्या यूज है इसका, आरओ का क्या यूज है, डीसलाइनेशन। खारा पानी बहुत है हमारे यहाँ, तो डीसलाइनेशन ऑफ वाटर। तो मेरे पास धरती पे इतना पानी है तो सबका डीसलाइनेशन कर दो, लेकिन ये महँगा कितना है समझे। तो एक बिस्लेरी की बॉटल देख लो, दस रुपये बीस रुपए की आती है, तो एक बॉटल पानी आपको दस से बीस रुपये पड़ता है, तो महँगा बहुत ज़्यादा हो जाता है। और पानी वेस्ट बहुत होता है। अगर आपने घर में आरओ देखा है तो आरओ आपको एक जग पानी देगा ना, चार जगह उसको फेंकना पड़ता है, तो वेस्टेज बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए इसको नहीं काम में लेते हैं। ठीक है, अब देखो ये तो अपन निकल पड़ा, अल्कोहल का boiling point hydrocarbon molar mass same है, ठीक है, तो बोलो हाँ अल्कोहल आर ओ एच, तो तुम कहोगे भाई एक अल्कोहल, अच्छा इसको बहुत तरीके से लिखना है, भाई एक नंबर का थोड़ा ना पूछा या एक शब्द में तो नहीं पूछा, आपने लिख दिया इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्ड, है ना। हम कहेंगे भाई ओ नेगेटिव है, हाइड्रोजन पॉजिटिव है, ये फिर पॉजिटिव है, ये बॉन्ड आ गया, फिर ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव, ये बॉन्ड आ गया, ठीक है। ये बना दिया तो आधा नंबर तो मिल गया, नहीं बनाया तो आधा नंबर गया, ये भी ध्यान रखना। थ्योरी कितनी लिख दो, क्योंकि टाइम नहीं होता बहुत बारी, पढ़ लिया ये देख लिया तो हाँ ठीक है सही लिखा होगा, बात तो सही तुमने बोल दी। अब आपको तरीके से बताना है, आपको बताना है अल्कोहल में कौन सा बॉन्ड है, OH बॉन्ड। अल्कोहल में OH बॉन्ड है और OH बॉन्ड की नेचर क्या होती है, पोलर, इसलिए ऑक्सीजन पार्शियली नेगेटिव और हाइड्रोजन पार्शियली, इसलिए अल्कोहल कौन सा बॉन्ड बनाता है, इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्ड। इस वजह से अल्कोहल के मॉलिक्यूल पास आ जाते हैं, देयर इज मॉलिक्यूलर एसोसिएशन, अणुओं का संगुणन हो जाता है, मॉलिक्यूलर एसोसिएशन। और मॉलिक्यूल पास पास आ गए तो तुम ज्यादा गर्म करोगे ताकि वो अलग हो, इसलिए बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा। अब इसमें भी नंबर नहीं मिलेगा क्योंकि आपने इसका कम होता है तो रीजन दिया ही नहीं, तो उसकी भी तकलीफ समझो। उसमें क्या बताओगे, हाइड्रोकार्बन नॉन पोलर होते हैं, तो नॉन पोलर होते हैं तो कोई पोलैरिटी नहीं है, तो मतलब अट्रैक्शन बहुत कम है, मॉलिक्यूल ऑलरेडी दूर है, तो जो चीज दूर है उसको दूर करने में क्या ही जोर आ रहा है, इसलिए बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, कम। तो सिर्फ एक लाइन लिखती है, hydrocarbons are non polar, there is only van der Waals force of interaction, so they have less boiling point. जबकि यहाँ आपको ये सारी बातें समझानी है, क्लियर। और उसके बाद में ये बनाना है, नहीं तो नंबर नहीं आएँगे, फिर कह रही हूँ, है ना, क्योंकि देखो पीछे वाले क्वेश्चन में, आगे वाले में होता ना आधा नंबर का एक नंबर का तो आप लिख दो चल जाएगा, लेकिन डेढ़ नंबर में दिया है तो पूरा डेढ़ नंबर के हिसाब से लिखो। चलो अब फिनॉल से पिक्रिक एसिड, बोलो फिनॉल हो गया बेंजीन पे OH, कौन सा डायरेक्टिव है, ऑर्थोपैरा। आपको पता है अगर बेंजीन से कनेक्टेड ग्रुप पे लोन पेयर है तो वो ऑर्थोपैरा, ठीक है। धीमी रिएक्शन होती है तो एक आंसर ऑर्थो एक आंसर पैरा, लेकिन तेज रिएक्शन होती है तो तीनों। अब पिक्रिक एसिड देखो, आधा तो उसने बोल दिया ये रहा फिनॉल लिख दिया। पिक्रिक एसिड याद होना चाहिए आपको, क्या होता है पिक्रिक एसिड,
Six tri nitro.
Two four six trinitrophenol, तो हम कहेंगे ये रहा पिक्रिक एसिड, ठीक है। तो आपको यहाँ तक आधा नंबर तो मिल ही गया। अब नाइट्रो ग्रुप किसकी प्रेजेंस में लाओगे? अच्छा, कंसंट्रेटेड एच एन ओ थ्री, है ना। तो अगर फिनॉल की रिएक्शन नाइट्रिक एसिड से करूं, अब आप कह रहे हो टू फोर सिक्स तो थोड़ी तेज होगी, गर्म कर दो तो आंसर पिक्रिक एसिड। फिर फिनॉल से ट्राइब्रोमोफिनॉल, तो मैं यही लिख देती हूँ, फिनॉल तो यही। अब ब्रोमो मतलब ब्रोमीन से रिएक्शन दो थी, एक सी एस टू और एक वाटर। तेज कौन सी, धीमी कौन सी? सी एस टू वाली धीमी कि तेज?
धीरे धीमे होगी।
बताया था याद करने का तरीका। देखो मैंने कहा था सी ओ टू नॉन पोलर है, कार्बन डाइऑक्साइड में C double bond O double bond O, सीधा मॉलिक्यूल हमेशा क्या होता है, नॉन पोलर। तो फिर सी एस टू उसी का ही तो भाई है, C double bond S double bond S, वो भी क्या है, नॉन पोलर। तो नॉन पोलर तो धीमा, और वाटर अपने आप में क्या है, पोलर। पोलर में रिएक्शन क्या थी, तेज। तो ब्रोमीन से कराओगे लेकिन ब्रोमीन और वाटर मिलाओगे तो आंसर टू फोर सिक्स ट्राइब्रोमोफिनॉल, क्योंकि वो यही तो चेक करना चाहता है, ये तो कोई भी लिख देगा। और अब तुम होशियारी लगाई क्या, मैं तो ब्रोमीन लिख दूंगा, अपने आप सोचता रहेगा, तो वो भी आधा नंबर दे देगा कि तुम भी सोचते रहना आधा कहाँ कटा, ऑब्वियस है ना ये। तो ब्रोमीन और वाटर आएगा तो ट्राई, और ब्रोमीन और सी एस टू आएगा तो मोनो, मतलब ऑर्थोब्रोमोफिनॉल या पैराब्रोमोफिनॉल। अभी दूसरी बात बताया, बार बार भूलोगे तो नंबर नहीं आएंगे, ठीक है, क्लियर है, कोई डाउट नहीं आता। ये रिएक्शंस हैं, ये याद रखनी है बच्चों। चलो अब ये तो बना दो कि आइडियल सॉल्यूशन क्या होता है। आइडियल सॉल्यूशन, हाँ आइडियल सॉल्यूशन जो राउल्स लॉ को फॉलो करता है, ठीक है भाई। तो राउल्स लॉ होता क्या है, क्या लिखूं, जिसके लिए P total equals to P naught A X A plus, तो भाई आइडियल के लिए एक कंडीशन तो ये, आइडियल सॉल्यूशन दो लिक्विड को मिलाने पे वॉल्यूम में कोई चेंज, ठीक है, हीट चेंज नहीं होता। और ए और बी को मिलाऊं तो A A interaction, B B interaction और ए बी इंट्रैक्शन क्या होते हैं, सबके सब सेम होते हैं। अगर ऐसा कुछ है तो आइडियल। लेकिन ऐसे कंडीशन रखिए, आप समझाओ तो सही, लेकिन कैसे, ग्राफ है ना। एग्जाम्पल में आप क्या लिखोगे, एक ही फैमिली के मेंबर लिख दो, मिथेनॉल, इथेनॉल, हेक्सेन, हेप्टेन, है ना, C C L four, S I C L four, benzene और टोलुइन, बेंजीन में टोलुइन, उसी की फैमिली मेंबर मिलाओ ना, एक एरोमेटिक में दूसरा एरोमेटिक, तो वो आइडियल है। लेकिन ग्राफ, अब बोलो ग्राफ किसके बीच में बनाऊं, याद तो आया होगा तो मैं ग्राफ ऐसे डबल वाला बनाते थे, दो चीजें एक ऊपर नीचे कर देना, सेम प्रेशर थोड़ा होता है इसलिए। अब बोलो किसके बीच में ग्राफ बनाऊं, यहाँ क्या लिखूं, हाँ याद करो, दस दिन बाद एग्जाम है, वेपर प्रेशर, और यहाँ मोल फ्रैक्शन। यहाँ पहले एक्स से जीरो था, ठीक है, और यहाँ एक्स से कितना हो गया वन, तो जैसे जैसे मोल फ्रैक्शन बढ़ेंगे उसका प्रेशर बढ़ रहा था, ठीक है। फिर यहाँ एक्स भी जीरो था, है ना, सॉरी एक्स भी यहाँ वन था और यहाँ एक्स भी कितना था जीरो, तो यहाँ मोल फ्रैक्शन जीरो है, यहाँ गए तो ये, तो ये आपकी लाइन थी P A equals to P naught A X A, और ये वाली लाइन क्या थी P B equals to P naught B X B, है ना। तो ये प्रेशर आपका पी बी और ये वाला प्रेशर क्या है पी ए है, और इन दोनों को ऐड कर दो तो ये P total P A plus P B, ऐसा ही तो है ये, है ना। राहुल से क्या बताया था भाई, vapour pressure mole fraction of solvent के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, तो जैसे जैसे वेपर, अ, मोल फ्रैक्शन बढ़ रहे हैं वेपर प्रेशर बढ़ रहा है, है ना। वेपर प्रेशर टेम्परेचर के साथ भी बढ़ता है, लेकिन वो राहुल से थोड़ा ना बताया था, राहुल से तो ये बताया था कंपोजिशन के हिसाब से, और ग्राफ बोले तो गड़बड़, ठीक है। ये आइडियल का, अब इसमें डैश डैश करके ऊपर बना दोगे एक एक लाइन, समझे ना मेरी बात, ये आपकी लाइन बनी हुई है, अगर आप डैश डैश करके यूं बनाओगे तो पॉजिटिव डेविएशन, और अगर इसको नीचे से लिया होगे तो ये मत कहना वो अलग है, सेम ही ग्राफ है, बस अब आपको पूछा है इसके हिसाब से काम कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट, पांच ग्राम आपका सब्सटेंस है और कितने में घोला है, पचास ग्राम वाटर, तो स्मॉल डब्ल्यू तो हो गया फाइव ग्राम, ठीक है, और सॉल्वेंट आपका कैपिटल डब्ल्यू हो गया फिफ्टी ग्राम, ठीक है। फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन, हिमांक अवनमन, यानी डेल्टा टी एफ कितना है वन पॉइंट टू, केल्विन में बदलना है कि नहीं बदलना है? नहीं बदलना है, कमी तो कमी रहेगी ना, है ना। आपके पास रुपए में जो कमी है, कमी तो डॉलर में भी वही रहेगी ना, डिफरेंस हमेशा सेम रहेगा, डिफरेंस में कोई फर्क नहीं आएगा, ठीक है। तो ये वन पॉइंट टू का डिफरेंस है। मोलर मास स्मॉल एम बताना है, के एफ दिया हुआ होगा आपको, ऊपर दिया है, ठीक है। तो मुझे तो फॉर्मूला बता दो, delta T F equals to thousand into K F into small W upon capital W small. वैसे तो यहाँ आई होता है, पर आपका सब्सटेंस मुझे दिख तो नहीं रहा कि भाई डिसोसिएट हो रहा है, एसोसिएट हो रहा है, कुछ है नहीं ना, तो हम I one मान के चलते हैं। हो सकता है भाई जो भी चीज़ होगी उसका आई होगा ही नहीं, वन होगा, इसलिए। तो अब अपने पास क्या है, डेल्टा टी एफ वन पॉइंट two है, ठीक है, थाउजेंड के एफ की वैल्यू कितनी है one point eight five, small W पांच ग्राम, कैपिटल डब्ल्यू फिफ्टी, ठीक है, और स्मॉल एम, सॉल्व कर लो उसको, ठीक है। तो ये आ गया तुम्हारा one eight five zero upon twelve, क्या भाई यही है ना, 1850 अपॉन 12 कितना बचा, छः साठ, ठीक है, पाँच, one fifty four point something आ जाएगा,
One fifty
सही है, पॉइंट टू के आसपास ले लेती हूँ मोल पर केजी। क्लियर है, कोई डाउट नहीं आता, समझ में आ गया? चलो फॉर्मूला याद होना चाहिए और कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट देखो, how many charge is required, ठीक है, और हाँ चार्ज ही पूछा है ना, ठीक है, तो बोलो एल प्लस थ्री को किसमें बदलना है, L में।
A L
कितने इलेक्ट्रॉन मांग रहा है, तीन।
तीन।
तो देखो तो बिल्कुल सरल है, अगर एक मोल एल मांग रहे हो तो चार्ज तीन मोल चाहिए। तीन मोल इलेक्ट्रॉन का चार्ज किसके बराबर होता है, तीन फैराडे, और तीन फैराडे मतलब
तीन nine
nine six five double zero coulombs. तो ये तो बहुत सरल है। कॉपर प्लस टू को कॉपर में बदलना है, बोलो दो मोल है ना, एक कॉपर प्लस टू को कॉपर में कन्वर्ट करना है तो दो मोल चार्ज चाहिए।
दो इलेक्ट्रॉन
एक मोल कॉपर आ रहा है ना आपका, मोल से करो तो दो मोल मतलब दो फैराडे और two into nine six five double zero coulombs.
five double
बोलो सिंपल है। और यहाँ पे भी सेम है ना, यहाँ पे भी क्या आ जाएगा, दो faraday two into nine six five double zero coulomb. सही है, कोई तकलीफ नहीं। चलो इलेक्ट्रो में से इतना इजी क्वेश्चन आ जाए, चांस कम है। लो वापस आ गया। Zero point zero two five mole per litre क्या दिया है, कंसंट्रेशन, तो कंसंट्रेशन है zero point zero two five capital M, ठीक है। मीथेनॉइक एसिड की कंडक्टेंस, अब कंडक्टेंस क्या यूनिट देखो, यूनिट तो मुझे लैम्डा एम की लग रही है, कंडक्टेंस लिखने से क्या होता है, यूनिट से पढ़ना पड़ेगा। Siemens centimetre square mole inverse, ये क्या है, लैम्डा एम, कितना है forty six point one siemens centimetre square mole inverse, ठीक है। यूनिट से पकड़ोगे नहीं तो तुम कोई जी लिख देगा कोई कापा लिख देगा। कापा होता है साइमन सेंटीमीटर इनवर्स, जी होता है साइमन, और लैम्डा एम होता है siemens centimetre square mole inverse, ठीक है। डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, तो भाई इसको अल्फा बताना है। अब देखो कितना परसेंट डिसोसिएट हुआ, मैंने तुम्हें एक बार एग्जाम्पल से बताया था कि मान लो दस दिन बाद तुम्हारा एग्जाम्पल है, एग्जाम है, है ना, और तुम्हारी कैपेसिटी में सौ ला सकता हूँ, पर अब भी तुम्हारी अस्सी नंबर आ रहे हैं, तो तुमको मैंने एट्टी परसेंट पढ़ा है इसलिए अस्सी आ रहे हैं, अभी दस दिन और, दस दिन में पूरा पढ़ लूंगा, ठीक है। तो फिलहाल की सिचुएशन में नंबर और हाईएस्ट नंबर, यही तो करना है। तो अल्फा मतलब कितना परसेंट डिसोसिएट हुआ, तो फिलहाल तुम्हारे पास क्या कंसेंट, क्या कंडक्टेंस आ रही है और हाईएस्ट क्या आ रही है, बस वो बता दो। तो हमने ठीक, तो सी कंसंट्रेशन पे तो मेरे पास है ना ये, 46.1, ठीक है। और हाईएस्ट, तो हाईएस्ट देखो ये दे रखी है ना, किसकी है, एसिटेट की है ना, सॉरी मिथेनॉइक एसिड है, या एच होगा भाई, है ना, ये थोड़ा गलत लिखा है यहाँ पे, H C O O minus होगा क्योंकि फॉर्मिक एसिड है। तो देखो लैम्डा इन्फिनिटी फॉर्मिक एसिड क्या फॉर्मूला बनेगा, lambda infinity H C O O minus और लैम्डा इन्फिनिटी एच प्लस। और फॉर्मेट की कितनी है, 54.6, और हाइड्रोजन की कितनी है,
Three forty nine.
349.6। जोड़ लो इसको,
चार सौ चार पॉइंट दो।
404.2, ठीक है। चलो siemens centimetre square mole inverse क्या तक हो गया। अब अपन ने जितने भी क्वेश्चन किए हैं ना आज तक, हमें तो पता है कंसंट्रेशन दे दी तो हमें कापा दिया होता है, और हम फॉर्मूला लगाते हैं lambda m equals to kappa into thousand upon C, और इसने देखो सी दे भी रखा है, तो मुझे तो सी चाहिए ही नहीं, तो आपका दिमाग उसी दिशा में चलेगा क्योंकि सारे उदाहरण एनसीईआरटी में वैसे ही है। तो आपको ये लगेगा पहले मैं लैम्डा एम निकालूं, अगर आपने यूनिट नहीं पढ़ी तो आप वो गलती जरूर करोगे, यूनिट पढ़ के ही चलना। उसने आपके क्वेश्चन को ईजी कर दिया, आप जानबूझ के टफ करोगे क्योंकि आपके दिमाग में वही बैठा हुआ है कि भारी आया होगा तो ईजी तो दे नहीं सकता, इसलिए यहाँ बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, यूनिट से चलो। तो बस अब मुझे कुछ चाहिए ही नहीं। अल्फा सी कंसंट्रेशन पे कितनी है कंडक्टेंस, 46.1, तो फिलहाल मेरे नंबर इतने आ रहे हैं और हाईएस्ट मेरे नंबर इतने आ सकते हैं, तो ये तो मुझे 10% से भी कम लग रहा है, है ना। हाईएस्ट नंबर तो 404 है, फिलहाल तो कितने आ रहे हैं 46, 10% थोड़ा ज़्यादा लग रहा है। आई बात समझ में? ये आंसर आपका हो जाएगा अल्फा। क्लियर है, कोई डाउट नहीं है यहाँ तक। नेक्स्ट, हाफ लाइफ पीरियड किसे कहते हैं भाई? अर्धायुकाल। हाफ लाइफ पीरियड एक समय है, टाइम है, जिसमें क्या होगा,
रिएक्शन आधी कंप्लीट हो जाएगी।
वो समय जिसमें अभिक्रिया आधी समाप्त हो जाती है, लेकिन ऐसे तो नहीं लिख सकते ना, जिसमें remaining concentration of reactant initial की क्या होती है, आधी।
आधी।
भाई मैंने 100 लिया तो 50 बचना चाहिए, तो आपको दो तरीके से डेफिनेशन देनी है। Time at which remaining concentration of reactant becomes half of the initial, वो समय जिसमें क्रियाकारक की बची हुई सांद्रता प्रारंभिक सांद्रता की आधी रह जाती है। एक तो ये। अब मैं ऐसे भी तो कह सकती हूँ 100 लिया तो 50 तो प्रोडक्ट होना चाहिए, तो product concentration should be half of the initial concentration of reactant. उत्पाद की सांद्रता क्रियाकारक की प्रारंभिक सांद्रता की क्या होनी चाहिए, आधी। तो भाई आधी जिंदगी खत्म हो गई तो दो तरीके, या तो आप कहते हो आधी बची है या कहते हो आधी बीत गई, टाइम तो वही है ना, ऐसे, ठीक है। तो डेफिनेशन तो बना लोगे तुम, है ना। अब फर्स्ट ऑर्डर के लिए ये कह रहा है कैलकुलेट करो कैलकुलेट करो। आपका फॉर्मूला फर्स्ट ऑर्डर का फिक्स है, आप सबको याद होगा फर्स्ट ऑर्डर का formula T half equals to क्या होता है, 0.693 अपॉन के।
Point six nine
लेकिन ये कह रहे हैं नहीं, ये कहाँ से आया वो बताओ, डिराइव करना है, समझे मेरी बात? ये तो सबने लिख लिया लेकिन आधा ही नंबर गया ना ऐसे। तो तुम कहोगे ठीक है, फर्स्ट ऑर्डर का फॉर्मूला मेरे पास ये था, k equals to 2.303 upon T log base 10 R naught by, ये हमारा फर्स्ट ऑर्डर का फॉर्मूला है। अब आप कह रहे हो कि हाफ लाइफ मतलब जब t equals to T half हो, आर नॉट मतलब इनिशियल, आर मतलब रिमेनिंग, तो मैं कहूँगी ना हाफ लाइफ में तो जो रिमेनिंग होता है वो इनिशियल का आधा। तो इसको इक्वेशन 1 दे दो और यहाँ बोल दो इन दोनों को क्या करो इक्वेशन 1 में पुट कर दो, ठीक है। तो अब मेरे पास क्या आया देखो, k equals to 2.303 upon T half log base 10 R naught upon R naught और 2, बोलो आर नॉट आर नॉट तो उड़ा दे, ठीक है, टी आप इधर ले आती हूँ, ये क्या आया लॉग 2, तो यहाँ ले रही हूँ है ना। तो अब मेरे पास आया T half equals to 2.303 into log 2 upon K. Log 2 तुम सबको पता है
Point three zero
0.3010 divide by के। तो अब इसका आंसर तो यही है ना, खत्म बात, 0.693। क्लियर है ये। अब देखो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन 50 मिनट में 90% कंप्लीट होती है, तो 90% खत्म हो गई, मतलब मैं शुरू में कितना मान लूं 100, अब 90% खत्म हो गई तो बचा कितना 10, और टाइम कितना लग रहा है 50 मिनट। तो मैं सबसे पहले के निकाल दूं, एक टेंशन तो खत्म हो, ठीक है। तो देखो अब मेरा फॉर्मूला नहीं लिख रही हूँ मैं ना, k equals to 2.303 time 50 log base 10 R naught कितना 100 और बचा कितना 10। अब लॉग 10 की वैल्यू 1 होती है, सबको पता है, ठीक है। तो मेरे पास k आ गया 2.303 इंटू 1, लॉग 10 की वैल्यू 1 अपॉन 50। यहाँ सीधा यूनिट लिख दो, फर्स्ट ऑर्डर के लिए यूनिट क्या होती है टाइम इनवर्स, मिनट से तो मिनट इनवर्स। अब ये पूछा है आप तो ऐसा करो हाफ लाइफ पीरियड है ना, क्वेश्चन में दे भी रखा है, देखो लॉग 10 1 है, फिर और क्या चाहिए। अब हाफ लाइफ पूछा है ना, तो हमारा फॉर्मूला है T half equals to 0.693 upon K, सही। तो के तो ये रहा ना, और 0.693 को भी खोल के लिखो, क्या था 2.303 इंटू लॉग 2 0.3010 अपॉन ये वापस ले आओ, है ना, 2.303 डिवाइड बाय 50 है ना, तो 50 ऊपर ले आओ। चलो नक्की करो, बोलो कट गया। तो बस 50 का 1/3 कर दो, 15-16 के आसपास आ जाएगा। कितना आएगा 15.05 मिनट्स, बस हाफ लाइफ इतना होगा। क्लियर है, समझ में आ गया? ये शॉर्टकट है, तो यहाँ आपको आपको फॉर्मूला लिखना है Board Exams में, ध्यान रखना, बाकी तो चलेगा। और फिनॉल को हवा में रखते पिंक हो जाता है, बोलो रिएक्शन, रीजन क्या? रीजन तो इतना ही है, फिनोक्विनॉन बनने के कारण फिनॉल को हवा में रखने पे ये पिंक कलर का हो जाता है। रीजन क्या है? Phylloquinone, due to formation of phylloquinone. पर भाई ये है क्या फिनोक्विनॉन? आपको रिएक्शन समझानी पड़ेगी, बोलो।
फिनॉल के फिनॉल एयर के साथ रिएक्ट करता है।
हाँ, फिनॉल एयर से ऑक्सीडाइज हो जाएगा, तो ये लिख दिया मैंने फिनॉल इस तरह से, ठीक है। लाइट है, एयर है, इससे ये ऑक्सीडाइज हो जाएगा। मैंने बताया था ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट कर दो, है ना, ये हाइड्रोजन ऑक्सीडाइज हो जाएगा, ये वाला बॉन्ड आपका आगे शिफ्ट हो जाएगा। तो बस एक बॉन्ड शिफ्ट कर दिया, काम हो जाएगा। ये इधर आएगा तो ये डबल बॉन्ड बना दो, तो यहाँ डबल हो तो यहाँ डबल हो गई नहीं, वैलेंसी पाँच हो जाएगी, और ये वाला हाइड्रोजन भी ऑक्सीडाइज हो जाएगा। तो इसको क्या बोलेंगे?
Phenol.
इसको बोलेंगे क्विनॉन। थोड़े दिन पहले ही पढ़ाया सारा। ये है क्विनॉन, और ये क्विनॉन क्या करता है बोलो, तुम्हारे एग्जाम मेरे थोड़ा ना है। हाइड्रोजन बॉन्ड किसके साथ? हाँ, ये क्विनॉन फिनॉल के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है, इसे हम बोलते हैं फिनोक्विनॉन। और फिनोक्विनॉन का कलर, ये अगर आपने रिएक्शन नहीं लिखी तो नंबर नहीं मिलेगा, ध्यान रखना, ठीक है। दो चार क्वेश्चन और है। चलो, इथेनॉल का डिहाइड्रेशन समझाना है, समझाओ क्या करें। देखो पहले तो रिएक्शन ये आपकी, इथेनॉल का डिहाइड्रेशन बीटा एलिमिनेशन, ये ले लिया इथाइल अल्कोहल, क्या ले एरो पे जल्दी बताओ। अल्कोहल का dehydration
Alcoholic H.
Concentrated, concentrated H2SO4 और टेम्परेचर 140 पे ईथर, 170 पे एल्कीन, है ना। आपको एल्कीन समझाना है क्योंकि बीच में रोकना तो है नहीं, तो हम कहेंगे यहाँ लिया कंसंट्रेटेड H2SO4 और टेम्परेचर 170, तो देखो यहाँ से OH, यहाँ से H, आंसर ये था। अब ये तो कह रहा है नहीं, आपको तो मैकेनिज्म समझाना है, ठीक है। अब देखो सबसे पहले H2SO4 तो प्रोटॉन दे देगा, है ना, तो मैंने लिया ethanol C S three C H two O H, ठीक है, अब ये प्रोटॉन आ गया। सबसे पहले प्रोटॉन कहाँ अटैक करेगा? OH पे। प्रोटोनेटेड अल्कोहल बनेगा, क्योंकि ये प्लस है, इसको दिख गया कि भाई मुझे कहाँ अटैक करना है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ ज़्यादा है। तो आप सबसे पहले अल्कोहल में प्रोटॉन जोड़ दो, तो C S three C H two O H two plus, ये हो गया प्रोटोनेटेड अल्कोहल। अब आपको दिख रहा है इससे क्या अलग होना चाहिए,
H two
वाटर निकाल दो, स्टेबल कंपाउंड वाटर है। तो अगला स्टेप आपका जो है कि आप यहाँ से वाटर अलग कर दो,
Elimination of
है ना। तो आपने यहाँ प्रोटोनेटेड अल्कोहल से वाटर का एलिमिनेशन, तो मेरे हिसाब से कहाँ कैटायन बनेगा, क्योंकि अगर ये बॉन्ड यहाँ टूटा तो ये माइनस जो कि ऑलरेडी प्लस है, मतलब न्यूट्रल, और ये क्या हुआ प्लस। तो हम कहेंगे अगले स्टेप में तो ये बना C S three C H two plus ethyl carbocation. अब मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं ये तो आ गया, यहाँ से हाइड्रोजन उड़ाना पड़ेगा तभी आंसर पे जा सकते हो। तो ये जो आपका इथाइल कार्बोकेटायन आया है, है ना, भाई ये कार्बन प्लस है, अगर ये कार्बन माइनस होता तो काम बन जाता, और वो कैसे होगा जब ये बॉन्ड यहाँ टूट जाए। क्लियर? तो अब आपका आंसर है C H two double bond C H two, और ये प्रोटॉन वहीं चला जाएगा जहां से आया था शुरू में। तो आंसर क्या है? इथीन। क्लियर है? ठीक है। कोरोजन किसे कहते हैं बताओ, जल्दी बताओ।
Rusting of iron.
Rusting of iron.
वो तो उदाहरण है। कोरोजन क्या है? रस्टिंग ऑफ आयरन।
Oxide की लेयर बन जाती है।
आप बताओगे जब फ्रेश मेटल, शुद्ध धातु की सतह, when pure metal surface comes in contact with atmospheric factor, जब शुद्ध धातु की सतह वायुमंडलीय घटकों के संपर्क में आती है, लाइक like अगर ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आएगा मेटल सरफेस तो वो अपने ऑक्साइड बना लेगा, अगर क्लोरीन के संपर्क में आएगा तो क्लोराइड बना लेगा, मॉइस्चर के संपर्क में आएगा हाइड्रोक्साइड, है ना, या हाइड्रेटेड बोल सकते हैं अपन, तो हम कहेंगे ठीक है कुछ ना कुछ बनाएगा, और जो बनाएगा वो मेटल तो नहीं है।
हाइड्रोक्साइड।
तो मेटल की सरफेस पे एक अनवांटेड सब्सटेंस की लेयर हो जाती है। जंग लग गया वो ठीक है, तो जंग मतलब आप खुरच के उतारनी पड़ेगी ना, क्योंकि प्योर मेटल तो नीचे, ऊपर आपने कहा रेडिश ब्राउन कलर का ये पपड़ी जम गई, तो ये अनवांटेड सब्सटेंस है ना, अवांछित पदार्थ की परत जम जाती है, इससे मेटल धीरे धीरे झड़ रहा है, डीजनरेट हो रहा है, आपका नुकसान हो रहा है। इस घटना को क्या कहते हैं? कोरोजन। इतनी बात क्लियर है? ठीक है। तो मैंने कहा ये नहीं, आप तो पूरा एक्सप्लेन कर दो, थियरी समझाओ इसकी। तो रस्टेड आयरन का फॉर्मूला क्या होता है?
F E O H
F E two O three dot X H two.
X H
तो आप बताओगे रस्टेड आयरन में क्या होता है भाई, लोहे पे जंग लगना है ना। आपके कोरोजन के एग्जाम्पल है rusting of iron, blackening of silver, green layer deposition at the surface of copper और losing metallic lustre by steel. Steel का अपनी चमक को खोना, कॉपर में हरी पपड़ी का जमा होना, चांदी का काला पड़ना, ये सब आपके कोरोजन के एग्जाम्पल है। इतनी बात क्लियर है। अब वो कह रहे नहीं ये आया कैसे, इसको समझाओ। तो आप कहोगे देखिए लोहे पे जब जंग लगता है ना तो एक सेल बनता है, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल बनता है, इसलिए इलेक्ट्रोकेमिकल थियरी पूछी। इस थियरी के अकॉर्डिंग प्योर आयरन तो आपका बिहेव करेगा एनोड। अब 100% लोहा तो होगा नहीं, आप छोटी मोटी चीजें बना रहे हो तो, तो हम कहेंगे बाकी जो इम्प्योर आयरन होगा वो आपका बिहेव करेगा कैथोड। ठीक है, चलो इतना भी मान लेते हैं। Pure iron behave like anode और impure iron behave like cathode. ठीक है, अब क्या हुआ तो भाई एनोड में तो ऑक्सीडेशन होता है ना, ठीक है, तो एट एनोड सबसे पहले एनोड जो है वो, अच्छा कब, जब आपका मॉइस्चर बिना कभी भी जंग नहीं लगेगा। आपने लोहे की चीज को बिल्कुल है ना ड्राई एटमॉस्फेयर में रखा है तो जंग नहीं लगेगा, या आपने तेल लगा के रखा है या पेंट करके रखा है तब तो संपर्क ही नहीं हुआ ना, आपने कॉन्टैक्ट कहाँ लाया, तो ये चीजें नहीं होनी चाहिए ना। तो हम कहेंगे ठीक है प्योर आयरन इलेक्ट्रॉन छोड़ेगा तो F E plus two plus two electron, ठीक है, साथ साथ में क्या होगा एटमॉस्फेरिक सी ओ टू और मॉइस्चर मिक्स होके क्या बनाएंगी, कार्बोनिक एसिड। ठीक है, अभी कार्बोनिक एसिड है तो ये एच I N तो देगा ही, ऑब्वियस है, तो कार्बोनिक एसिड क्या दे देगा, एच प्लस आई। भाई आयरन के साथ वाटर बंधा हुआ है ना, वो वाटर यूं नहीं है कि हवा से ही वाटर ट्रैप हो गया, ऐसा नहीं, वो तो सरफेस पे ही आता, जंग नहीं लगता। ठीक है, तो आप कहोगे ये जो एच I N है, अब आपको रिएक्शन बतानी है एट कैथोड, है ना, तो देखो ये जो एच I N है ये इन इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करके क्या बना लेते हैं, हाइड्रोजन, और ये हाइड्रोजन ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आके क्या बनाती है, वाटर। क्लियर? तो ये आपका एनोड रिएक्शन पहला, और ये आपका क्या हो गया, कैथोड रिएक्शन दूसरा। आई बात समझ में? फाइनली आपको बताना ये दोनों मिला के इसको दो से मल्टीप्लाई कर लो तो हम कहेंगे ट्वाइस दो तो क्या था एफ ई, ठीक है, और यहां से क्या लूं मैं, four H I N plus O two, ठीक है, और एफ ई जो है वो आपका कन्वर्ट हो गया किसमें, एफ ई प्लस टू, और साथ में क्या हो गया, वाटर। ये एफ ई प्लस टू फिर से रीऑक्सीडाइज्ड होगा, F E plus three oxygen से रिएक्ट करेगा F E two O three, और ये वाटर इसके साथ बंधा हुआ रहेगा। इसे अपन बोलते हैं electrochemical theory of rusting of iron. तो आपको ये सारी इक्वेशंस लिखनी है, आगे बात समझ में ये। चलो नेक्स्ट, इस क्वेश्चन से क्या समझे तुम?
शी होगा।
तो ये गलत है, ये नॉर्मल हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है, है ना।
हाँ।
तो अब जिसे शी मान के कर लिया वैसे ही उसको लगा गलत है, लेकिन किसी को लगा ये नई चीज है तो वो गड़बड़ हो जाएगी। नॉर्मल हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, और नया नाम क्या था? स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। तो मैंने बताया था इसमें एक प्लैटिनम का पतला सा तार होता है, sealed in Glass tube.
glass.
Platinum का पतला वायर है जो कांच की नलिका में पैक है। बेस पे क्या है? प्लैटिनम की फॉइल, और इसके ऊपर कोटिंग है, प्लैटिनम ब्लैक की कोटिंग है, काला प्लैटिनम इस पे चिपका हुआ है, ठीक है। फिर इसको एक सोल्यूशन के कांटेक्ट में रखते हैं जो H plus ion देता है, और सॉल्यूशन में कंटिन्यूअसली क्या पास करना है? हाइड्रोजन गैस। बस अब जो आपने बोला उसको लिख लो, है ना। तो आप इसका थियोरी बनाएंगे कि इसमें सबसे पहले एक प्लेटिनम का पतला सा तार होता है, वायर होता है, जो कांच की नलिका में सील होता है, सील्ड इन ग्लास ट्यूब। फिर बेस में क्या होती है? प्लैटिनम फॉइल होती है। इस प्लैटिनम फॉइल पे क्या चिपका होता है? प्लैटिनम ब्लैक, और इसको एक सोल्यूशन के कांटेक्ट में रखते हैं, हम्म, H plus ion containing solution, इसके संपर्क में रखा जाता है, ठीक है। और कंटिन्यूअसली क्या करते हैं? H2 gas पास करते हैं, लेकिन इसके लिए भी टेम्परेचर और प्रेशर 1 बार, और H ion containing solution की कंसंट्रेशन, बस इसको आप बना दो, ये आपका है नॉर्मल हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, है ना, वो डायग्राम कह रहा है, ठीक है। अब समीकरण मतलब तो भाई ये हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड एनोड भी हो सकता है, कैथोड भी हो सकता है। मान लो she as anode, यानी इस प्लैटिनम इलेक्ट्रोड पे ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो उसको इलेक्ट्रॉन छोड़ना पड़ेगा। तो हम कहेंगे अब इलेक्ट्रॉन छोड़ना मतलब एच I N का तो कोई रोल नहीं हुआ, वो तो छोड़ा हुआ ही है। हाइड्रोजन गैस जो आ रही है ना, वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगी? एच आई ये।
अच्छा।
और वैसे आपको लिखना चाहिए क्योंकि हमारे एस आर पी ही मानती है आईयूपीएसी, तो she as cathode, तो यहाँ इलेक्ट्रॉन आ गए होंगे, कैथोड में तो रिडक्शन होता है ना, तो मान लो बाहर इसको किसी और से कनेक्ट किया तो मेरे पास ये प्लेटिनम इलेक्ट्रोड पे इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है, तो एच I N चिपक जाएगा, है ना। एच I N क्या करेगा, इन इलेक्ट्रॉन्स को लेके हाइड्रोजन गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। ये हाइड्रोजन गैस ही प्लैटिनम ब्लैक क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, यूं नहीं वापस बाहर चली जाएगी, ऐसा कोई सिस्टम नहीं है, ठीक है, समझ में आ गया ये। <clears throat> चलो नेक्स्ट, ट्रांजिशन एलिमेंट्स की प्रॉपर्टी। ट्रांजिशन एलिमेंट्स कॉम्प्लेक्स बनाते, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में होता है, डी ब्लॉक का एलिमेंट है, क्यों बनाते कॉम्प्लेक्स? वजह हाँ, एक तो डी खाली, एक तो इनका स्मॉल साइज, फिर चार्ज ज्यादा होता है, सात तक पहुँच जाता है एमएन तो, तो small size high charge density, उच्च आवेश घनत्व, और सबसे इंपॉर्टेंट कि भाई डी खाली होता है, तभी तो लिगेंड से लोन पेयर एक्सेप्ट करोगे, तो presence of vacant D orbital. ठीक, अब बोलो कैटलिस्ट क्यों होता है? आप कैटलिस्ट प्लेटिनम लेते हो, पैलेडियम लेते हो, निकल लेते हो, वी टू ओ फाइव लेते हो, है ना, ऑस्मियम ओ एस लेते हो, तो यही क्यों ले रहे हो? कैटलिस्ट क्या करता है? इंटरमीडिएट बनाता है, तो इनको कोई फर्क नहीं पड़ता हमारी है ना ऑक्सीडेशन स्टेट तीन हो, चार हो, पांच हो, ये तो सब में राजी है, है ना। तो हम कहेंगे एक तो इनका वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट है, ठीक है ना, तो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट के चक्कर में ये रिएक्टेंट के साथ मिलके क्या बना लेता है? इंटरमीडिएट, मध्यवर्ती बना लेता है, है ना, और इंटरमीडिएट बना लेता है, एक इसमें डी ऑर्बिटल भी खाली है, तो वो भी कोई टेंशन नहीं, कितना भी बड़ा इंटरमीडिएट बनाए, इस वजह से इनको एज अ कैटलिस्ट यूज करते हैं। इतनी बात क्लियर है? ठीक है, चलो अब ठीक है, कैपेसिटी नहीं पढ़ने की तुम्हारी। लैंथेनॉइड्स क्या होते हैं बोलो? हाँ, elements coming after lanthanum, lanthanum के बाद आने वाले एलिमेंट्स को लैंथेनॉइड बोलते हैं। तो लैंथेनम का एटॉमिक नंबर कितना है?
Fifty eight,
lanthanum का 57, आपको बोलना है 58 से लेके
सेवेंटी टू तक, वन तक।
71, क्योंकि हाफनियम वापस टेबल में आ गया ना, तो आप बोलेंगे सीरियम से कहां तक? ल्यूटेटियम, 58 से 71, इनको हमने रखा है 4F। इस, ये सारा लैंथेनॉइड का डेफिनेशन, ठीक है। फिर इनको एक दूसरे से सेपरेट नहीं कर पा रहे, सब के सब बंडल में आ रहे, ग्रुप में आ रहे हैं, अलग करो ना तो अलग नहीं कर पा रहे, क्यों?
हम्म। Lanthanide contraction.
इसमें तो खाली एक ही रेडियो एक्टिव होता है लैंथेनॉइड में, अकेला लैंथेनॉइड जो रेडियो एक्टिव है कौन? पीएम, प्रोमीथियम, बाकी कोई भी रेडियो एक्टिव नहीं।
नहीं।
तो फिर इनके कैरेक्टर्स क्या होते हैं? सेम। भाई देखो है ना, जैसे छोटे छोटे पपीज होते हैं ना, तो सब एक जैसे दिखते हैं ना, तो आप अलग कैसे करोगे, है ना। या इंसान के बच्चे ले लो, सब छोटे छोटे होते हैं तो एक जैसे दिखते हैं, लेकिन बड़े होते हैं तो फिर है ना उनकी शक्लें बदलती है, है ना। तो अगर कैरेक्टर अलग अलग होंगे तो सेपरेट करोगे ना। इनमें क्या होगा, पहला पानी में घुल गया तो इनकी पूरी फैमिली कहेगी हम भी पानी में घुलेंगे, एक कहेगा मैं कॉम्प्लेक्स बनाऊंगा तो पूरी फैमिली कहेगी हम भी बनाएंगे, एक कहेगा मैं तो नहीं घुलूंगा तो सब कहेंगे हम नहीं घुलेंगे। तो अलग कैसे करोगे? कैरेक्टर मैच नहीं होंगे तब एक घुले दो नहीं घुले, तो एक को दो से अलग किया, है ना। एक ऑक्साइड बनाए दूसरा नहीं बनाए, तो मैं अलग तो कर पाऊंगी। ये तो एक जो काम करता है वो पूरी फैमिली वही काम करती है, तो इनके कैरेक्टर्स क्या है? सेम, इसलिए इनको अलग करना बहुत ही क्या है, डिफिकल्ट, अलग कर नहीं पा रहे, लेकिन एक रीजन से कर लेते, लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन। साइज सबका चेंज होता है, तो अब जो साइज से मिलते जुलते कैरेक्टर है ना, उसके अकॉर्डिंग हम इनको क्या कर लेते हैं, सेपरेट करते हैं। क्लियर है? ठीक है, ये अच्छा क्वेश्चन है और ये छूटता है बच्चों का। अब यहाँ हेलो एल्केन और हेलो एरीन में हेलो एरीन कम रिएक्टिव है, तो इसकी तो बहुत सारी वजह। देखो हेलो एरीन मतलब halogen bonded with benzene ring. अब एक तो ये रेजोनेंस में आ गया, आप कहोगे ये इधर आ गया, ये इधर आ गया, तो एक वजह तो है रेजोनेंस यानी कि अनुनाद। इसके चक्कर में क्या हुआ, तो हम कहेंगे ये जो बॉन्ड है ना, यहाँ डबल बॉन्ड कैरेक्टर दिखेगा, ये नेगेटिव है ना, और ये डबल बॉन्ड और ये एक्स और ये क्या हो गया पॉजिटिव। तो हम कहेंगे हेलोजन और बेंजीन के बीच में कौन सा कैरेक्टर आ गया, डबल बॉन्ड कैरेक्टर। अब सिंगल बॉन्ड बड़ा होता है कि डबल बॉन्ड? सिंगल बॉन्ड बड़ा होता है, डबल बॉन्ड क्या होता है, छोटा। तो एक तो डबल बॉन्ड हो गया तो रिप्लेस होना नहीं, दूसरा आप कहोगे बॉन्ड लेंथ छोटी होगी, छोटा बॉन्ड मुश्किल से टूटता है, बड़ा बॉन्ड आसानी से टूटता है। फिर आप कहोगे कि देखो ये कार्बन sp2 hybridised है, है ना, और sp2 carbon single वाले के चक्कर में क्या होता है, इलेक्ट्रोनेगेटिव। तो ये कहेगा मैं तो नेगेटिव हूँ, अब ये कहेगा डबल बॉन्ड बना के मैं भी थोड़ा बहुत नेगेटिव हूँ, तो पोलैरिटी कम हो गई ना, प्लस माइनस होगा तो रिप्लेस करोगे ना, प्लस माइनस है ही नहीं तो रिप्लेस कैसे करोगे। तो तुम कहोगे ये कार्बन sp2 है ना, इस वजह से ये बॉन्ड क्या है, लेस पोलर, तो पोलैरिटी भी क्या होगी, ले देके कम होगी। और अगर मैं सारी बातें हटा दोगे नहीं, ये सब फालतू बातें हैं और मैं तो रिप्लेस करूंगी, तो जब आप इससे x minus हटाओगे तो पीछे क्या बना, फिनाइल कार्बोकेटायन। अब बेंजीन अकेला वो भी प्लस के साथ, वो तो कभी भी नहीं रहेगा, तो फिनाइल कार्बोकेटायन हाईली क्या है, अनस्टेबल, ये रहता ही नहीं है कि नहीं मेरे को तो अलग होना ही नहीं है। तो अगर एक्स अलग ही नहीं करोगे तो रिएक्शन कैसे होगा, तो रिएक्टिविटी क्या हो जाती है, कम। आगे बात समझ में? एक क्वेश्चन और होगा तुम्हारे पास, दो और हैं। हाँ चलो, एलिमिनेशन क्या होती है? एलिमिनेशन रिएक्शन ऐसी केमिकल रिएक्शन जिसमें दो सिग्मा बॉन्ड टूटते हैं, है ना, और एक पाई बॉन्ड बनता है, उसे हम क्या कहते हैं, एलिमिनेशन। जनरली ये रिएक्शंस होती है अल्कोहलिक KOH के साथ और कंसर्न, अभी तो पढ़ाई थी, कंसंट्रेटेड H2SO4 के साथ, सही है। सेटजेफ रूल, तो हम कहेंगे अगर एलिमिनेशन के दौरान, लाइक मैंने यहाँ ले लिया टू ब्यूटेनॉल, है ना, और इससे ज़्यादा इजी तुम्हारे को वो टू क्लोरोब्यूटेन वाली लगेगी ये, और मैंने ले लिया अल्कोहलिक KOH, तो तुम कहोगे कि भाई ये तो Cl जाएगा ही सही, है ना। अब ये बीटा हाइड्रोजन है और ये भी बीटा हाइड्रोजन है, तो अगर मैं यहाँ से H निकालूं, HCl निकालूं ना, ताकि KCl और वाटर बने, तो यहाँ टू ब्यूटीन, और अगर ये वाला हाइड्रोजन हटाऊं तो वन ब्यूटीन। तो अगर एलिमिनेशन के दौरान दो प्रोडक्ट बनने के चांसेस हों, ये उदाहरण देके समझाना, तो सेटजेफ के अनुसार वो प्रोडक्ट ज्यादा बनता है जो ज्यादा सिमेट्रिक है, तो more symmetric will be major product, यानी सेटजेफ एल्कीन। समझ में आ गया? ये पढ़ा था ना अपन ने, और ये 2017 में पूछा जा चुका है आपके Board Exams में, इसलिए। Now write the silver mirror test for aldehyde. तो बोलो सिल्वर मिरर टेस्ट मतलब टोलेंस रिएजेंट। टोलेंस रिएजेंट क्या था? AgNO3 और NH4OH, अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट को हम कहते हैं टोलेंस रिएजेंट, लेकिन ये दोनों मिलके कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं। तो आप ऐसा भी लिख सकते हैं AgNH3 whole two plus, इसको हम टोलेंस रिएजेंट कहते हैं। हाँ बढ़िया, चलो अगर आपका ये टोलेंस रिएजेंट है तो आपको बताना है एल्डिहाइड, एल्डिहाइड टोलेंस रिएजेंट से रिएक्शन कर लेता है, है ना। कल बताया था मैंने तुम्हें, यहाँ दो लिख देना, यहाँ तीन लिख देना, और एल्डिहाइड तो हो जाएगा oxidised R C O O minus, फिर ए जी और एन एच थ्री और वाटर। ये आपका तो टी आर टेस्ट कल ही पढ़ा आपने। हाँ ये देखो, ये एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन फॉर्मल्डिहाइड की रिएक्शन अमोनिया से कराओ, इक्वेशन लिखो, प्रोडक्ट की स्ट्रक्चर बनाओ और इसका यूज लिखो। तो तुम्हारे एनसीईआरटी तो पढ़ने की जरूरत नहीं है, बट अच्छा क्वेश्चन है। देखो फॉर्मल्डिहाइड एच सी एच ओ होता है क्या, ठीक है, तो तुम्हें ध्यान रखना है छह फॉर्मल्डिहाइड लेना है, छह फॉर्मल्डिहाइड चार अमोनिया, कितने वाटर बाहर जाएंगे?
छः।
छह फॉर्मल्डिहाइड चार अमोनिया, कितने वाटर बाहर जाएंगे? छह, छह वाटर निकाल दो, तो यहां से ओ गए, यहां से हाइड्रोजन गए, तो मेरे पास बचा C H two whole six और नाइट्रोजन कितने? चार। ठीक है, देखो मान लो नीट जेई में क्वेश्चन फंस गया, तो कंट्रोवर्सी तो बाद में होगी, कोर्स में नहीं है, कोर्स में नहीं है, पढ़ लिया तुम तो करके आ जाना ना, बाकी सोचा जाएगा। तो C H two whole six N four. अब इसमें मैं कह दूं ये हेक्सामिथाइलिन है, सी एच टू होल सिक्स को क्या बोलना चाहिए, और टेट्रा एमीन है, बोलो हेक्सा मिथाइलिन टेट्रा अमीन, इसको हम बोलते हैं यूरोट्रोपिन। इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि ये बहुत काम आता है, यूरिनरी डिजीज है ना, यूरिनरी डिजीज में कौन सी दवाई देते हैं, तो हम कहेंगे यूरोट्रोपिन। यूरोट्रोपिन को अमीनोफॉर्म भी कहते हैं, यूरोट्रोपिन को अमीनो फॉर्म भी कहते हैं और ये यूरोट्रोपिन, अ, यूरिनरी डिजीज में काम आता है। अब इसने ले देके इसका स्ट्रक्चर भी पूछ लिया शायद, है क्या? हाँ, संरचना बनाओ, है ना, यूज तो बता ही दिया, रिएक्शन बता दी। अब मुझे छह सी एच टू के बीच में चार नाइट्रोजन सेट करने, ठीक है। तो तुम कुछ नहीं करो, तुम खाली एक ये डिजाइन याद रखो, बस आपका काम हो जाएगा, ठीक है। ये डिजाइन में चार नाइट्रोजन सेट हो जाएंगे, क्लियर। अब हमारा काम है कोई भी दो नाइट्रोजन मिलने नहीं चाहिए, दीवार बन जाओ, एक आ गया। जोड़ना भी सबको है पर मिलाना भी नहीं है। तो देखो ये दो के बीच में आ गए, इधर भी आ गए, इसको जोड़ना है इसके साथ लेकिन मिलाना नहीं है, पूरा विलन बन के काम करना है। बन गया, देखो छह आ गए क्या, देखो एक और, तो ये कैसे मिल गए, मिलने को ही नहीं चाहिए। दो नाइट्रोजन के बीच में क्या आएगा, सी एच टू, इसको बोलते हैं यूरोट्रोपिन अमीनो फॉर्म, ठीक है। तो ये थे आपके Important Question Model Paper जो एग्जाम में आपको करके जाने हैं, ठीक है। चलो।